नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका UC LIVE के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है आशुतोष और मैं आप सभी के लिए आज एक नई वीडियो लेके आया हूं। जैसा कि आपको नाम दिख रहा होगा हमारे आज के टॉपिक का, वो है एनालॉजी। ठीक है, अब ये क्या होता है और इसको कैसे करेंगे, इससे कितने क्वेश्चन आते हैं उसके बारे में बात करते हैं। जो हमारा एसएससी होता है उसमें इससे पाँच से छः तक क्वेश्चन आ जाते हैं। होता क्या है, बहुत ही इजी टॉपिक है, कुछ नहीं करना होता, आपको सिर्फ अप्रोच सीखनी होती है। ठीक है, अगर आपकी अप्रोच आपने सीख ली किस तरह से इन क्वेश्चन को टैकल करते हैं, तो आप इस क्वेश्चन को आराम से उड़ा के ले जाओगे। अब बात करते हैं सर ये होता क्या है, हमें थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में बताइए। तो ये रही इसकी डेफिनेशन जो हमारे किसी भी काम नहीं आएगी, फिर भी मैं बता देता हूँ होता क्या है। आपको लिखा हुआ है कि आपको किन्हीं दो चीज़ों को कंपेयर करना होता है और कंक्लूजन ड्रॉ करना होता है। ठीक है, मेरे पास दो चीज़ें दे रखी होंगी और उनका कंक्लूजन ड्रॉ करना होगा। ठीक है, अब इसके पीछे क्या होता है, कोई लॉजिक लगा होता है। क्लियर है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला था जो हमारी रीजनिंग है वो सारी की सारी किसके ऊपर डिपेंड करती है, लॉजिक के ऊपर डिपेंड करती है। अगर आप ये लॉजिक बता लोगे ना किसी भी चीज़ का, आप आराम से रीजनिंग कर लोगे, कोई भी आपको डिफिकल्टी नहीं आने वाली। चलिए फिर देखते हैं इसमें होते कैसे क्वेश्चन है। एक मिनट, मैं इसको थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूँ। ठीक है, अब बात करते हैं सर क्वेश्चन किस तरह से आता है। तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, लेटर से आता है, नंबर से आता है, आपका जीके के क्वेश्चन आ जाते हैं। जैसे मैं लिखता हूँ, मैंने बोला इंडिया, इसकी जो कैपिटल है वो है दिल्ली। ठीक है, मैंने लिख दिया इंडिया, इसकी कैपिटल है दिल्ली। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा बांग्लादेश की कैपिटल कौन सी है। क्लियर है, तो अगर आपको पता होगा कैपिटल्स के बारे में तो तब तो आप आराम से इस क्वेश्चन को कर लोगे, लेकिन अगर आपको नहीं पता होगा तो आप इस क्वेश्चन में फंस जाओगे। क्लियर है, एक तो इस तरह से क्वेश्चन आता है। दूसरा आता है, दूसरा आपको जो क्वेश्चन आएगा इसका किस तरह से आता है, हाँ जी, आपको लिखा होगा ए का बी के साथ रिलेशन और इन दोनों का रिलेशन सी का डी के साथ। ठीक है, एक इस तरह से आता है। एक आता है जैसे मैंने लिख दिया फाइव का रिलेशन 125 से, आपसे पूछा होगा सिक्स का रिलेशन क्या होगा। ठीक है, तो इस तरह से ये सारे के सारे क्वेश्चन बनते हैं, एनालॉजी के बनते हैं हमारे पास। क्लियर है, अब करना क्या है, हमें यहाँ पे सिर्फ अप्रोच सीखनी है कि कौन सी अप्रोच किस टाइम पे हमें लगानी है। क्लियर है, अगर आपने ये अप्रोच सीख ली तो आप इस क्वेश्चन को आराम से कर लोगे। चलिए जी नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास क्या है। हमारे पास आ जाती है इसकी टाइप्स। ठीक है, अभी हमने डिस्कस की लेटर और वर्ड बेस्ड एनालॉजी, ठीक है, नंबर बेस्ड, लेटर और नंबर बेस्ड, और most important general general knowledge based analogy. ठीक है, होता क्या है कि हमारे पास जीके के बहुत सारे क्वेश्चन से एनालॉजी के क्वेश्चन बना दिए होते हैं, ठीक है। इसमें जीके का आ जाता है, फिर साइंस के क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है, और भी जैसे डांस फॉर्म से क्वेश्चन बना दिए, बहुत सारे फॉर्म से टेम्पल का क्वेश्चन बना दिया है, मैंने एक बार देखा था टेम्पल से रिलेटेड क्वेश्चन बना दिया है। तो इस तरह से इसमें बहुत सारे अप्रोचेस बना दी जाती है। अगर आपके कंसेप्ट अच्छे है तो आप इसको आराम से कर लोगे, इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। चलिए फिर शुरू करते हैं आज की वीडियो, करते हैं कुछ क्वेश्चन, देखते हैं किस तरह से हम इन क्वेश्चन को टैकल करेंगे। चलिए, तो जो आज की जो वीडियो रहेगी वो सारी की सारी रहेगी लेटर बेस्ड एनालॉजी के ऊपर, ठीक है। अब देखते हैं इसको कैसे हम सॉल्व करेंगे। चलिए सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या दे रखा है, select the option that is related to third term same as the second term is related to first term, ठीक है। हमें बताना है यहाँ पे क्या आएगा। जैसे सेकंड टर्म फर्स्ट रिलेट कर रही है, वैसे ही फोर्थ टर्म किससे करेगी, सेकंड से, सॉरी थर्ड से, और थर्ड किससे करेगी, सेकंड से रिलेट करेगी। अब जिसने मेरी कोडिंग डिकोडिंग की क्लास देखी है तो मैंने वहां पे आपको कुछ लिखना सिखाया था, क्या लेटर लिखना सिखाए थे, ए से लेके एम तक, फिर एन से लेके जेड तक, क्लियर है। जिन्होंने वो क्लास नहीं देखी वो देख ले, क्योंकि वही क्लास यहाँ पे भी यूज होने जा रही है। जो लेटर बेस्ड एनालॉजी है ना, सारी की सारी किसके ऊपर डिपेंड करती है, हमारे लेटर के ऊपर। तो अगर हमें लेटर का नॉलेज होगा तो हम इसको आराम से कर लेंगे। चलिए जी, अब मेरे पास क्वेश्चन दे रखा है सी ए जी, इसका रिलेशन मेरे पास है जी ई के के साथ, क्लियर है। अब करना कैसे है, सबसे पहले जो फर्स्ट टर्म है उसका रिलेशन आपको ऑलरेडी बोल रखा है, सेकंड के साथ दिया हुआ है, तो कैसे करेंगे, लिख लो सी ए जी जी ई के। अब रिलेशन देखो सी और जी के बीच में क्या है। मैंने आपको बोला था सी की प्लेस वैल्यू होती है थ्री, जी की प्लेस वैल्यू होती है सेवन, यहाँ पे रिलेशन आ गया प्लस फोर का। ए और ई की वैल्यू, ए की वैल्यू वन, ई की वैल्यू फाइव प्लस फोर, जी और के का, जी का वैल्यू होती है सेवन, के की वैल्यू इलेवन प्लस फोर, क्लियर है। तो यहां से मेरे पास लॉजिक क्या आया, plus four plus four plus four, clear है। तो अब मेरे को निकालना किसका है, एच ई एल का, कर लो इसको, लिख लो plus four plus four plus four. चलो एच की वैल्यू होती है एट प्लस फोर करोगे तो आपके पास आ जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व है हमारे पास होता है एल, क्लियर है। अब यहाँ पे एल के दो ही ऑप्शन है, इनको कर दो साइड में। चलो जी, ई की वैल्यू फाइव प्लस फोर आ गया नाइन, नाइन पे आता है आई, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा, क्लियर है। उम्मीद करता हूँ आपने भी इसको खुद भी ट्राई किया होगा। जिन बच्चों को ये कंसेप्ट पता है वो तो इसको उड़ा देंगे, ठीक है। जिनको नहीं पता वो यहाँ पे सीखते चलिए किस तरह से ये क्वेश्चन होते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
चलिए जी, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आप इसको ट्राई कीजिए और जो ट्राई कर लेगा मेरे को बताइए आपने इसको किस अप्रोच से किया, और जिनका नहीं निकलता है मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। चलिए अब मेरे को फिर से वही बोला है, थर्ड का सेकंड से, फर्स्ट का सेकंड से, ठीक है। इन दोनों का रिलेशन चेक करना है, जो रिलेशन यहाँ पे आया होगा वही रिलेशन यहाँ पे लगेगा। चलिए अगर आप इसको देखोगे तो ए बी के बाद आ जाता है सी, एक अप्रोच तो ये बनती है ए बी और डायरेक्ट सी, लेकिन एच जे अगर इसके बाद अगर देखो तो आना चाहिए आई, क्लियर है, क्या आना चाहिए आई। लेकिन यहाँ पे एक लॉजिक तो ये बन रहा है, लेकिन मैंने जब ये पेपर में क्वेश्चन किया था तो क्या हो गया था, गलत हो गया था। क्यों, अब देखते हैं इसके पीछे लॉजिक क्या था। ए की वैल्यू होती है वन, बी की वैल्यू होती है प्लस टू, तो यहाँ पे आ गया थ्री, थ्री की वैल्यू पे आ जाता है सी। एच की वैल्यू होती है एट, जे की वैल्यू होती है मेरे पास टेन, एच की वैल्यू एट, जे की वैल्यू टेन, टेन और एट आ जाते हैं एटीन, एटीन पे मेरी वैल्यू आ जाती है आर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। ये जो है आपके सीजीएल में ऑलरेडी आया हुआ क्वेश्चन है, इसलिए मैंने आपको करवा दिया है। कई बार क्या होता है इस तरह का क्वेश्चन फंस जाता है, बार बार रिपीट होते हैं ना कई बार क्वेश्चन, तो अगर आपको कहीं पे फंस जाए तो आपको पता होना चाहिए कि इसमें कौन सी अप्रोच लगी है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, अब थोड़ा सा लेवल क्या होगा बढ़ेगा, ठीक है, क्वेश्चन की लेंथ भी बढ़ती जा रही है। मेरे पास लिखा है ए बी सी डी, इसका कोड दे रखा है जेड वाई एक्स डब्ल्यू, ठीक है। आपका रिलेशन बताना है आपको जी एच आई जे का उसकी नेक्स्ट टर्म के साथ। तो सबसे पहले वही काम, अगर आप देखोगे तो ए का ऑपोजिट क्या होता है जेड, बी का ऑपोजिट क्या होता है वाई, सी का ऑपोजिट एक्स और डी का ऑपोजिट डब्ल्यू। ये उन्हीं बच्चों को पता होगा जिन्होंने ए से लेके एम तक और फिर एन से लेके जेड तक वैल्यू लिखी होंगी, क्लियर है। तो आपको अगर याद है तब तो बहुत ही अच्छा है, अगर याद नहीं होती तो इनको लिख लीजिएगा। चलिए अब हमने देखा यहाँ पे तो क्या किया हुआ है, ऑपोजिट उठाए हैं, तो जी का ऑपोजिट आ जाएगा टी। तो यहाँ पे अगर मैं देखूं तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही मेरा राइट आंसर होगा, लेकिन फिर भी कर लेते हैं। एच के ऑपोजिट आ जाता है मेरा एस, आई के ऑपोजिट आ जाएगा आर और जे के ऑपोजिट आ जाएगा क्यू। तो यहाँ पे आ जाएगा T S R Q, option number one right answer. चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। करिए आप इसको उड़ा दीजिए, मेरे को उम्मीद है कि आप इसको बहुत ही आराम से कर लेंगे। जिस तरह से अब आप क्वेश्चन कर रहे हैं मेरे को उम्मीद है कि आप इसको आराम से कर लोगे। चलिए जी देखते हैं जी और सी के बीच में क्या रिलेशन है। थ्री सी की वैल्यू थ्री, जी की वैल्यू सेवन, फिर से प्लस फोर का इंक्रीज, डी की वैल्यू फोर, ए की वैल्यू वन माइनस थ्री, ठीक है। तो यही लॉजिक यहाँ पे लगेगा। पी की वैल्यू मेरे पास होती है सिक्सटीन, सिक्सटीन में मैंने ऐड किए फोर, ट्वेंटी पे आ जाएगा टी, तो टी वाला ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। अब देखते हैं क्यू, क्यू में माइनस किया थ्री, क्यू की वैल्यू होती है सेवनटीन, थ्री माइनस किया तो मेरे पास आ गया फोर्टीन, फोर्टीन पे होता है एन, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा टी एन। उम्मीद करता हूं आपने इस क्वेश्चन को उड़ा दिया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, करिए आप इसको। ई एल का रिलेशन एच जे के साथ, आपको बताना है डी वाई का रिलेशन किसके साथ। तो ई और एच के बीच का रिलेशन देखिए और एल और जे के बीच का रिलेशन देखिए। उम्मीद करता हूं आपने इस क्वेश्चन को कर लिया होगा। अब देखते हैं हमारा ई और एच के बीच में क्या रिलेशन है। ई की वैल्यू फाइव, एच की वैल्यू एट प्लस थ्री। L और जे के बीच में रिलेशन, एल की वैल्यू ट्वेल्व, जे की वैल्यू टेन माइनस टू, ठीक है। वही रिलेशन यहाँ पे लगेगा प्लस थ्री। डी में अगर मैं थ्री ऐड करूं तो चार में तीन ऐड करता हूं, सेवन, सेवन पे आ जाता है जी। वाई में माइनस टू करूंगा तो वाई की वैल्यू तो ऑलरेडी ट्वेंटी फाइव होती है, टू माइनस करने पे आ जाएगा डब्ल्यू ट्वेंटी थ्री। तो मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे पास दे रखा है B C F G H I L M, आपसे पूछा है एन ओ आर क्यू, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है मैं आपको होमवर्क के लिए दे जाता हूँ, क्यों? क्योंकि ये थोड़ा सा बड़ा भी है तो आप इसको करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस खुद खुलेगा। क्लियर है? आपको करना है, बहुत इजी क्वेश्चन है, ऐसा कोई टफ क्वेश्चन नहीं देके जा रहा, इजी है, बस आपने इसको करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलो जी, अब बात करते हैं इस क्वेश्चन की। मेरे पास वैल्यू दे रखी है ए सी ई जी, इसको दे रखा है हमारे साथ, इसका रिलेशन है आई के एम ओ। चलो जी, आप करिए इसको स्टार्ट, फिर मैं बताता हूँ इसमें क्या रिलेशन रहेगा, ठीक है। तो ए की वैल्यू है मेरे पास वन, आई की वैल्यू है नाइन, यहाँ पे प्लस एट का इंक्रीज। सी की वैल्यू है मेरे पास थ्री, के की वैल्यू है इलेवन प्लस एट का इंक्रीज, ई की वैल्यू फाइव और एम की वैल्यू थर्टीन प्लस एट का इंक्रीज। तो यहाँ पे देख रहा हूँ सभी में क्या हो रहा है, plus eight plus eight plus eight. तो जो मेरे पास क्वेश्चन पूछा है उसमें भी मैं क्या करूंगा, प्लस एट कर दूंगा, क्यू में प्लस एट करूंगा। तो अब बच्चा यहाँ पे जाता है फर्स्ट। चलो क्यू में तो हो भी जाएगा, क्यू की वैल्यू होती है सेवनटीन, तो सेवनटीन में एट ऐड करने पे आपके पास क्या आ जाएगा, वाई आ जाएगा। चलिए जी, एस में फिर से ऐड करना है, एस की वैल्यू होती है 19। अब यहाँ पे 19 में 8 कैसे ऐड करेंगे, तो एक मिनट में यहाँ पे चार्ट बना लेता हूँ पहले, ठीक है। यहाँ पे मैं चार्ट के थ्रू बताता हूँ। मैंने लिख दिया A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Clear है। अब मेरे को पता है मेरे एस की वैल्यू कितनी होती है 19 और यहाँ पे है 26। क्लियर है। इसी से पहले मैंने किया था क्यू, क्यू की वैल्यू मेरे पास कितनी थी 17 और वाई की वैल्यू थी 25, ठीक है। यहाँ पे मेरे को करना है 8 ऐड, लेकिन अगर मैं 19 में 8 ऐड करूंगा तो मेरे पास आंसर क्या आ रहा है 27। 27 तो मेरे पास है ही नहीं, तो करना है क्या है, यहाँ पे देखिए Q और Y के बीच मैंने कितने डिजिट छोड़े, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। अब आपने S से 7 डिजिट छोड़ने हैं, 1 2 3 4 5 6 7, तो नेक्स्ट डिजिट जो आपके पास आएगा वही आपका डिजिट यहाँ पे आएगा। क्लियर है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ऑप्शन नंबर ए आपको वैसे दिख चुका है। चलिए अब U में भी मेरे को क्या करना है, प्लस एट, तो यहाँ पे भी 7 छोड़ दीजिए, 1 2 3 4 5 6 7, तो आ जाएगा C। तो यहाँ पे मेरा राइट आंसर आ जाएगा वाई ए सी ई। अब मैंने ये ऐसे करके क्यों दिखाया, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होती है कि सर अगर मेरे पास वैल्यू यहाँ से आगे आ रही है तो मैं क्या करूंगा, ठीक है। यहाँ पे जरूरी नहीं है हर बच्चा एक्सपर्ट होगा, कई बच्चे बिल्कुल बेसिक से सीख रहे हैं, तो मेरे को उनको भी साथ में लेके चलना है। क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा और आपने इसको खुद भी कर लिया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन मेरे पास दे रखा है, मैं इसको लिख लेता हूं, आप तब तक इसको सॉल्व कीजिए। चलिए जी, उम्मीद है आपने इसको सॉल्व किया होगा। अब जैसे ही मैंने ये क्वेश्चन लिखा तो ये क्वेश्चन मेरे को खुद ही अपना आंसर बता रहा है। कैसे, सी यहाँ पे जा रहा है, के यहाँ पे जा रहा है, ए यहाँ पे जा रहा है, ई यहाँ पे जा रहा है, मतलब इसमें क्या हो रहा है, क्रॉस हो रहा है। तो यही रिलेशन हम किस में निकालेंगे, एक्स जी एम एफ। तो सबसे पहले आ जाएगा एफ, यहाँ पे आ जाएगा एक्स, यहाँ पे आ जाएगा एम, यहाँ पे आ जाएगा जी। तो मेरे पास ये वाला ऑप्शन दिख रहा है मेरे को सेकंड, तो मेरा राइट आंसर हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। क्लियर है। उम्मीद करता हूँ आपने इस क्वेश्चन को कर दिया होगा, और जिन बच्चों ने नहीं किया था वो देख लीजिए कैसे इसको किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
चलिए जी, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है मेरे पास। ए बी सी डी इसकी वैल्यू दे रखी है W X Y Z. Clear है? ये जितने भी मैं क्वेश्चन लेके आया हूँ ना, ये सारे के सारे प्रीवियस पेपर से उठाए गए हैं, ठीक है। आपका एसएससी का पेपर है, सीएचएसएल का, एमटीएस, उनमें इसी लेवल के क्वेश्चन आते हैं। तो आप ये मत सोचिएगा कि सर बहुत ही इजी क्वेश्चन करा रहे हैं। ये क्वेश्चन इजी नहीं है, ये क्वेश्चन आपने प्रैक्टिस कर लिया है या आपकी प्रैक्टिस इतनी हो चुकी है कि अब आपको ये क्वेश्चन इजी लग रहे हैं। क्लियर है? लेकिन ये सारे के सारे क्या हो चुके हैं, प्रीवियस एग्जाम में आए हुए हैं। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। ए की वैल्यू मेरे पास क्या दे रखी है, डब्ल्यू, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ देखूँ तो ए का डब्ल्यू के साथ अभी तक तो वैसे रिलेशन नहीं बन रहा, लेकिन मैं फिर भी बना लेता हूँ। ए का डब्ल्यू के साथ, बी का एक्स के साथ, सी का वाई के साथ, डी का जेड। अगर मैं ए का जेड के साथ बनाऊं और डी का ऑपोजिट देखूं तो डी का ऑपोजिट होता है डब्ल्यू। क्लियर है? तो ऐसे तो रिलेशन बन रहा है बी का वाई के साथ और सी का एक्स के साथ, ठीक है। तो यही रिलेशन होगा। इन्होंने क्या किया है, जो हमारे ऑपोजिट लेटर है उनको क्रॉस में लिख दिया है। क्लियर है? ए का ऑपोजिट होता है जेड, तो यहाँ पे लिखा, डी का ऑपोजिट होता है डब्ल्यू, तो यहाँ पे लिखा। चलिए ई एफ जी एच को लिख लेते हैं। एच के ऑपोजिट कौन सी वैल्यू आती है, एच के ऑपोजिट आती है एस, तो ऑप्शन नंबर वन मेरा राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अभी हमने पूरा करना है इसको। ई के ऑपोजिट आ जाएगी वैल्यू we, तो मैंने यहाँ पे लिख लिया। जी के ऑपोजिट आ जाएगी वैल्यू मेरी टी, तो यहाँ पे, और एफ के ऑपोजिट आ जाएगी वैल्यू you, तो यहाँ पे। तो इसका राइट आंसर होगा option number one S T U V, ठीक है। S T U V option number one इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट, ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप चलिए कर ही लेते हैं, इसको भी हम करते हैं। यहाँ पे मैंने लिखा मार्केट, ठीक है, मार्केट। जो जो बच्चे यहाँ पे इस वीडियो को देख के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं ना, वो मेरे को अपना स्कोर जरूर मेंशन कीजिएगा कि इन क्वेश्चन में उनका कितना स्कोर रहा। मैं देखना चाहता हूँ यहाँ पे कितने सीरियस बच्चे हैं। क्लियर है? अगर आप सीरियस एस्पिरेंट होंगे ना तो आप इन क्वेश्चन को साथ साथ में कर रहे होंगे, आपको फर्क नहीं पड़ता ये क्लास लाइव है ये रिकॉर्डेड है, ठीक है। आपको बस ये फर्क पड़ना चाहिए कि मेरे को मटेरियल मिल रहा है और ये मटेरियल बहुत ही अच्छा है और मेरे को सिर्फ इससे क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। मैं जितनी प्रैक्टिस करूंगा मेरे चांसेस सेलेक्ट होने के उतने ही ज़्यादा होते जाएंगे, उतना ही मेरा स्कोर अच्छा होगा। चलिए जी लिखते हैं इसको, I E O N C V, ठीक है। अब M और I के बीच में रिलेशन, M की वैल्यू 13, I की वैल्यू 9 माइनस फोर, A की वैल्यू 1, इसकी वैल्यू 5 प्लस 4, ठीक है। रिलेशन वही नॉर्मल सा रिलेशन है, minus four plus four. R और O को देखते हैं, R की वैल्यू 18, O की वैल्यू 15, तो यहाँ पे तो आ गया माइनस थ्री, K की वैल्यू 11 और N की वैल्यू 14 प्लस 3, ठीक है। E और C में देखते हैं, E की वैल्यू मेरे पास 5, C की वैल्यू मेरे पास 3, माइनस टू, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस टू। चलिए जी, अब जो मेरे से पूछा है उसको लिख लेते हैं टी, एक मिनट यहाँ पे थोड़ा सा गलत हो गया, ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं, कहाँ गया, T H E R M O, clear है। तो टी में माइनस फोर करेंगे, ट्वेंटी में माइनस फोर करेंगे तो आ जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन पे वैल्यू होती है पी की, क्लियर है। यहाँ पे प्लस फोर, आठ में चार ऐड किए बारह, बारह पे वैल्यू आ जाती है एल की। अब देखिए दोनों ही ऑप्शन सेम है, अब ये वाली वैल्यू हमारा काम करेगी, ठीक है। ई में माइनस थ्री, ई की वैल्यू फाइव, फाइव में थ्री गए तो बचे मेरे पास टू, टू पे वैल्यू होती है बी, तो ऑप्शन नंबर टू क्या हो जाएगा मेरा राइट आंसर, क्लियर है। अब आप क्या कीजिए, इन क्वेश्चन को जो मैं आधे करता हूँ ना, आप इनको पूरा अटेम्प्ट कीजिएगा, ठीक है। जो बच्चा बिल्कुल पहली बार देख रहा है, बेसिक कर रहा है, वो इसको पूरे का पूरा अटेम्प्ट कीजिए। और जो एडवांस लेवल में जा चुका है, जिसकी अच्छी पकड़ हो चुकी है इन क्वेश्चन को, तो वो तो वैसे ही कीजिएगा जैसे मैं कर रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलो जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास लेनोवो, ये आपके लिए फिर से एक होमवर्क, आपने होमवर्क का आंसर मेरे को कमेंट सेक्शन में बताते रहना है, ठीक है। आज का लास्ट क्वेश्चन है, इसको कर लेते हैं, ठीक है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये भी, फिर भी कर लेते हैं क्योंकि कुछ बच्चे जो है पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो उनको पता लगना चाहिए कि कैसे क्वेश्चन होते हैं, क्लियर है। तो वही रिलेशन है फर्स्ट का सेकंड के साथ और थर्ड का फोर्थ के साथ आएगा। चलिए एफ और एच के बीच में रिलेशन, एफ की वैल्यू सिक्स, एच की वैल्यू एट, प्लस टू का रिलेशन। के और आई के बीच में के की वैल्यू इलेवन, आई की वैल्यू नाइन, माइनस टू का रिलेशन। यहाँ पे सीधे लास्ट को देख लीजिए, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी माइनस टू, तो यहाँ पे क्या हुआ होगा प्लस टू। तो बी में प्लस टू कीजिए, बी की वैल्यू तो ऑलरेडी टू होती है, टू ऐड करने पे आ जाएगा डी। यहाँ पे माइनस टू, एच की वैल्यू एट, माइनस टू, सिक्स पे आ जाएगा एफ। तो इसका जो राइट आंसर होगा मेरे पास होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, क्लियर है। तो यहाँ पे राइट आंसर आ गया मेरे पास option number second. Within second आप इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, क्लियर है। आराम से आप जितने भी क्वेश्चन आए होंगे पेपर में कर सकते हो, बस आपको अप्रोच आनी चाहिए, ए से लेके एम, एन से लेके जेड, ये वैल्यू याद होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है M N O P L O N Q F G H I, इसका रिलेशन आपने निकालना है, ठीक है। एम और एल के बीच में फिर से रिलेशन, माइनस वन का, एम की वैल्यू थर्टीन और इसकी ट्वेल्व, ठीक है। एन और ओ का, एन की वैल्यू फोर्टीन, इसकी फिफ्टीन प्लस वन, ठीक है। यहाँ पे माइनस वन, पी और क्यू में क्या आ जाएगा प्लस वन, क्लियर है। तो यहाँ पे भी plus one, sorry minus one कर दीजिए, एफ में एक कम किया तो आ गया ई, ई वाले मेरे पास सिर्फ दो ही ऑप्शन है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट मैं करूंगा प्लस वन, जी की वैल्यू सेवन, सेवन में प्लस वन किया तो एट, एट पे आ जाता है एच। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्लियर है? जिन बच्चों का क्वेश्चन के साथ आंसर निकल रहे हैं वो मेरे को अपने स्कोर जरूर बताइएगा कि कितना उन्होंने स्कोर किया है। चलिए आगे देख लेते हैं। एच में माइनस वन किया तो एच में माइनस वन किया तो आ जाएगा जी, आई में प्लस वन किया तो आ जाएगा जे। तो यही इसका राइट आंसर हमने निकाल लिया है। पहले मैं आप सभी से चाहता हूं कि जो भी बच्चा इस वीडियो को देख रहा है वो अपने आंसर मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताता चले और इन क्वेश्चनों को साथ-साथ में प्रैक्टिस करता चले। क्यों? इससे आपकी एक तो स्पीड बढ़ेगी और साथ में एक्यूरेसी बढ़ेगी। इन दोनों को मेरे को साथ में लेके चलना है। अगर आपके पास स्पीड है, एक्यूरेसी नहीं है, तब भी आपका कोई फ़ायदा नहीं। अगर एक्यूरेसी है और स्पीड नहीं है तब भी मेरे को कोई फ़ायदा नहीं। मेरे को चाहिए स्पीड, एक्यूरेसी, दोनों अगर मेरे पास हैं तो आपका सिलेक्शन का चांस बढ़ जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन मेरे पास दे रखा है टू, जिसका रिलेशन एट के साथ है और इन दो का रिलेशन मेरे से पूछा है फोर का किसके साथ होगा। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन को हम कैसे डील करते हैं? सबसे पहले हमें इन दोनों के बीच में लॉजिक ढूंढना होता है। ठीक है, ये जो दिया होता है हमारे को लॉजिक के लिए दिया होता है कि आप यहाँ से लॉजिक ढूंढिए और वही लॉजिक इन पे लगाइए और अपना आंसर लगा दीजिए। ठीक है, अगर, अगर आप यहाँ पे देख रहे होंगे टू का लॉजिक एट के साथ क्या हो सकता है, या तो टू इंटू फोर एट हो सकता है, क्लियर है। लेकिन फोर को मैं अगर फोर टाइम्स करूँ तो सिक्सटीन मेरे पास ऑप्शन में नहीं है, तो ये वाला, ये वाला लॉजिक तो चल नहीं रहा। ठीक है, एक लॉजिक मेरे पास ये होता है कि टू का क्यूब कितना होता है, एट होता है। अगर मैं फोर का क्यूब करूं तो मेरे पास आंसर कितना आना चाहिए, सिक्सटी फोर, और यही इसका राइट आंसर है। कैसे? ऑप्शन नंबर वन आप देख रहे होंगे मेरे पास है सिक्सटी फोर, यानी कि यहाँ पे जो टू का क्यूब है एट, फोर का क्यूब कितना आ जाएगा सिक्सटी फोर। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपने इस क्वेश्चन को कर लिया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आप इसको ट्राई कीजिए और अपने आंसर मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए कौन सा बच्चा इसको सबसे फास्ट करता है, देखना चाहता हूं मैं यहाँ पे। चलिए, अभी मेरे पास क्वेश्चन दे रखा है 81 का रिलेशन 63 के साथ और 74 का रिलेशन मेरे को इसके नेक्स्ट टर्म के साथ बताना है। ठीक है, अगर आप यहाँ पे देख रहे हो 81 और 63, ठीक है, 81 का 63 के साथ रिलेशन कुछ नज़र आ रहा है आपको। ठीक है, अगर मैं बोलूँ एट प्लस वन कितने होते हैं नाइन, और एट माइनस वन कितने होते हैं सेवन। नाइन को सेवन से मल्टीप्लाई किया तो मेरे पास कितना आ गया सिक्सटी थ्री। दिख रहा है कुछ ऐसा? अगर यही लॉजिक है तो यहाँ पे भी आया होगा। सेवन प्लस फोर कितने होते हैं इलेवन, सेवन में से फोर माइनस किए तो मेरे पास कितने आए? थ्री। तो इलेवन थ्री ज़ा कितने होते हैं? थर्टी थ्री। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा इसका क्या होगा? राइट आंसर होगा। देखिए कितना प्यारा क्वेश्चन था और ये सारे के सारे क्वेश्चन एसएससी और आपके Railway में आ चुके हैं, ठीक है। जो भी बच्चा दिल्ली पुलिस का पेपर के लिए तैयारी कर रहा है वो इस वीडियो को ज़रूर देख के जाए, ठीक है। मैं चाहता हूं कि आप दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि हो सकता है आपको यहीं से कोई ना कोई क्वेश्चन वहाँ पे दिख जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, S S C C G L में आ चुका है 2018 में, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ आप इसको एक बार खुद ट्राई करें और फिर मैं आपको इसके पीछे का लॉजिक बताता हूँ। मैं तब तक क्वेश्चन को लिख लेता हूँ। टू एट ज़ीरो नाइन इसका रिलेशन है मेरे पास फाइव थ्री, मेरे से पूछा है वन फाइव टू फोर का रिलेशन के साथ कौन सी डिजिट आएगी या कौन सा नंबर आएगा। चलिए उम्मीद करता हूँ आपने इस क्वेश्चन को कर लिया होगा। अब मैं आपको यहाँ पे रिलेशन बताता हूँ। अगर आप यहाँ पे देखोगे 53 का जो स्क्वायर होता है ना, 53 का जो स्क्वायर होता है वो होता है मेरे पास 2809, क्लियर है। लेकिन 1524 जिसका भी स्क्वायर है वो वैल्यू यहाँ पे मेरे को नहीं दे रखी। कैसे? क्योंकि लास्ट में क्या दे रखा है 4। तो अगर मैं 32 का देखूं तो 32 का कितना आ जाएगा, ठीक है, 32 की वैल्यू आ जाएगी जीरो फोर और थ्री टू ज़ा ट्वेल्व, तो ये तो आ जाता है ट्वेल्व ज़ीरो फोर, ठीक है, यानी कि फिफ्टीन ट्वेंटी फोर तो है नहीं, क्लियर है। यानी कि ये वाला लॉजिक मेरा सेट नहीं हो रहा, ये लॉजिक सेट नहीं हो रहा। तो नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्या हो सकता है। अगर मैं इनका सम कर देता हूँ two plus eight plus zero plus nine, तो मेरे पास वैल्यू आती है नाइनटीन, ठीक है। अब नाइनटीन और फिफ्टी थ्री के आसपास कोई वैल्यू दिख रही है? जी हाँ, नाइनटीन को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो आया फिफ्टी सेवन, और अगर फिफ्टी सेवन को मैं फोर सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मेरे पास आ रहा है फिफ्टी थ्री। चलिए एक लॉजिक तो मेरे पास ये बन रहा है। अब यही लॉजिक मैं यहाँ पे भी देखता हूँ, one plus five plus two plus four, तो मेरे पास कितना आ गया, पाँच दो सात चार ग्यारह एक बारह, ठीक है। बारह का थ्री टाइम्स किया तो मेरे पास कितना आया थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स में अगर मैं फोर को सब्ट्रैक्ट करता हूँ तो मेरे पास आ जाता है थर्टी टू, जो कि इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है मेरे पास ऑप्शन नंबर बी। उम्मीद करता हूँ आपने भी इसको सही किया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये भी, आप इसको खुद ट्राई करें और अपना आंसर मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए, ठीक है। आप अपने आंसर मेरे को ज़रूर बताइए कि कितने आपने ठीक किए हैं, आपका स्कोर क्या रहा है। मेरे को ये चीज़ जाननी है कि आप इस वीडियो में कितना स्कोर लेके आ रहे हो, ठीक है। यही आपकी जो तैयारी आप कर रहे हो ना उसको एक बूस्ट का काम करेगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को।
अब आप देखोगे 13 और 17 में एक रिलेशन बनता है 4 का, तो अगर मैं 73 में 4 का एडिशन कर दूं तो मेरे पास आना चाहिए 77, जो कि ऑप्शन में मेरे को नहीं दिख रहा, ठीक है। तो पहला लॉजिक तो मे-, ये मेरा ख़त्म हो चुका है। नेक्स्ट लॉजिक है कि ये 13 भी प्राइम नंबर है, 17 भी प्राइम नंबर है, क्लियर है। अगर मैं देखूं तो दोनों क्या है मेरे पास, प्राइम नंबर है। अब मैं 73 के बाद नेक्स्ट प्राइम नंबर देखता हूं तो 74 नहीं है, 75 नहीं है, 76 नहीं है, 77 नहीं है, 78 भी नहीं है, तो 79 है। तो अगर मैं यहाँ देखूँ तो ऑप्शन नंबर सेकंड मेरा क्या होगा, 79 का राइट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि इन्होंने प्राइम नंबर को उठा के इस क्वेश्चन को बनाया है, क्लियर है। ये ऑलरेडी एग्जाम में आया हुआ है तो इसको छोड़ना मत, इसको ज़रूर ट्राई करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास 15 35, इसका रिलेशन दे रखा है 63 का, पूछा है आपसे क्या आएगा, ठीक है। आपको बताना है क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, तो आप इसको खुद ट्राई कीजिए एक मिनट, देखिए कैसे आप 15 से 35 बना सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपने देखा होगा। अब ये दो मेरे को किसी नंबर के आसपास की वैल्यू देख रही है, ठीक है। किसी एक टेबल में आपने इनको देखा होगा, देखा होगा कैसे। अगर मैं 5 का 3 टाइम्स कर दूं तो मेरे पास कितना आ जाता है, 35, ठीक है। और 5 का ही 7 टाइम्स मेरे पास कितना आ जाता है, सॉरी यहाँ पे मैंने गलत लिख दिया है, यहाँ पे आ जाएगा 15, ठीक है। 5 का 3 टाइम्स होता है 15 और 5 का 7 टाइम्स होता है 35, क्लियर है। अब आप देखोगे यहाँ पे कितने का इंक्रीज है, प्लस 4 का। अभी एक लॉजिक बना रहा हूँ, कल, अ, कंफर्म नहीं है मेरे पास, ठीक है। तो 63 किस टेबल में आता है, ये आता है 9 के टेबल में, ठीक है। अगर 9 को 7 से मल्टीप्लाई करूँ तो मेरे पास कितना आ जाता है, 63। अगर 9 में मैं अगली डिजिट मल्टीप्लाई करनी है तो कौन सी होगी, 7 में प्लस 4 कर दो क्या आ जाएगा, 11। तो 9 को 11 से मल्टीप्लाई करने पे क्या आता है, 99, और 99 मेरा कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी, क्लियर है। तो जो इसका राइट आंसर है वो कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी। ये लॉजिक इसके पीछे था, क्लियर है। ये ऑलरेडी 2018 में आए हुए क्वेश्चन है एसएससी के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, अब जो नेक्स्ट टाइप हमारे पास आ जाती है उसमें क्या होता है, एक सेट दिया होता है। जैसे आपको ये दिख रहा है 5 13 12 का सेट। आपसे पूछा होगा कि select the set in which the number are related in the same way as the number of the following set। मतलब जैसे इनका लॉजिक है वैसा ही इनमें से किसी एक सेट का लॉजिक होगा, क्लियर है। तो उम्मीद करूंगा आप इसको ट्राई करें, आप अपना आंसर दें। मैं इसको यहाँ पे लिख लेता हूँ।
है, तो मेरे पास वैल्यू है फाइव, थर्टीन और ट्वेल्व, ठीक है। अब अगर मैं देखूं तो फाइव, थर्टीन, ट्वेल्व के बीच में क्या रिलेशन है, यहाँ पे देखूं तो आठ का गैप है और यहाँ पे माइनस वन का गैप है, तो ऐसा तो कोई मेरे को अच्छा लॉजिक लग नहीं रहा। चलिए एक मिनट इनके स्क्वायर देख लेते हैं। स्क्वायर करके पाँच का स्क्वायर आ जाता है ट्वेंटी फाइव और इसका आता है वन सिक्सटी नाइन और इसका आता है वन फोर्टी फोर, ठीक है। तो यहाँ से एक लॉजिक क्रैक हो रहा है। ट्वेंटी फाइव और वन फोर्टी फोर को अगर मैं ऐड कर दूँ तो मेरे पास कितनी वैल्यू आ जाती है, वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। तो ये लॉजिक हो सकता है। अब मेरे को वैल्यू चाहिए जिसका आंसर इस तरह से बने, ठीक है। तो थर्टीन और इलेवन में मैं देखता हूँ तो थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है वन सिक्सटी नाइन और इलेवन का one twenty one, zero six two eight और one nine two ninety, seventeen का तो ये होता नहीं, चलिए तो ये वाला तो नहीं हो रहा। ये लास्ट ऑप्शन देखिए सिक्स और एट का, ठीक है। सिक्स का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स और एट का होता है सिक्सटी फोर, ठीक है। और बीच में वैल्यू कौन सी है, टेन। अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं तो मेरे पास कितना आएगा, हंड्रेड, और टेन का स्क्वायर कितना होता है, हंड्रेड। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था। इस तरह से क्वेश्चन आपको आजकल एसएससी सीजीएल में देखने को मिलते हैं, ठीक है। सीजीएल में इस तरह के क्वेश्चन बहुत सारे आ रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपने भी इसका आंसर निकाल लिया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत प्यारा है, इसको मैं लिख लेता हूँ, आप इसको सॉल्व कीजिए। ठीक है, मैंने यहाँ पे ये क्वेश्चन लिख लिया है, उम्मीद करता हूँ आपका आंसर आ चुका होगा। चलिए अब मेरे को क्वेश्चन दे रखा है ट्वेल्व और सेवेंटी टू, ठीक है। ट्वेल्व का सेवेंटी टू के साथ रिलेशन कैसा होता है, अगर मैं ट्वेल्व का हाफ कर दूं तो मेरे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, सिक्स, और उसी सिक्स को मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा आंसर आएगा सेवेंटी टू, ठीक है। वही वैल्यू मेरे को यहाँ पे भी चेक करनी पड़ेगी, क्यों, क्योंकि रिलेशन इसका जो होगा वही रिलेशन इसका होगा और वही रिलेशन यहाँ पे आएगा, ठीक है। ट्वेंटी टू का हाफ होता है इलेवन, तो अगर मैं ट्वेंटी टू को इलेवन से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मेरे पास आंसर कितना आएगा, two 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 four, two forty two, ठीक है, बिल्कुल सही है, यही लॉजिक है हमारे पास। तो मेरे को एटीन का हाफ करना है तो एटीन का हाफ कितना आएगा, नाइन। नाइन को मैं कर दूंगा फिर किससे मल्टीप्लाई, मैंने किससे मल्टीप्लाई किया था, एटीन से, ठीक है। नाइन को एटीन से मल्टीप्लाई किया जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास वन सिक्स टू। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। बहुत ही प्यारा लॉजिक था, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो इसको ज़रूर लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और आप अपना मेरे को फीडबैक कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आप मेरे से क्या चाहते हैं, क्या नहीं चाहते हैं, आप किस एग्ज़ाम की तैयारी करने कर रहे हैं, आप किस लेवल का कंटेंट चाहते हैं, आप सभी जो जो भी चाहते हैं आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, ताकि आने वाली जितनी भी सीरीज़ है मैं आपके कमेंट के हिसाब से लेके आऊँ। क्लियर है? मेरे लिए सबसे मेन जो गोल है वो है कि आपको ये वीडियो समझ आनी चाहिए और आपका इन वीडियो को देख के जो भी रिज़ल्ट आएगा वो अच्छा आना चाहिए। ठीक है, आपके स्कोर अच्छे आने चाहिए। जो आप चाहेंगे मैं वो आपके लिए लेके आऊँगा। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, ये जो क्वेश्चन है ये मैं आपके लिए देके जा रहा हूँ होमवर्क। ठीक है, आसान क्वेश्चन है, आप इसको ट्राई कीजिएगा। ये आपके लिए है होमवर्क। मैं देखना चाहता हूँ कितने सीरियस बच्चे इसका आंसर मेरे को यहाँ पे देके जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास सेवन रेशो थर्टी टू। चलिए आप इसको करिए, मैं पानी पी लेता हूँ एक मिनट। <clears throat> उम्मीद करता हूँ आपने इस क्वेश्चन को कर लिया होगा। तो जो मेरे पास क्वेश्चन है सेवन का रिलेशन कहाँ गया पेन? तो सेवन का रिलेशन मेरे को थर्टी टू से दिया है, ऐसा ही रिलेशन इनमें से किसी एक का होगा। ठीक है, तो सेवन से थर्टी टू तक कैसे जाया जा सकता है, थोड़ा सा दिमाग लगाइए। सेवन को फोर टाइम्स किया तो कितना आ जाता है ट्वेंटी एट, इसी में इस फोर को ऐड कर दिया तो मेरे पास कितना आ जाता है थर्टी टू। एक लॉजिक तो मेरे पास ये है। अब अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो ऐसा कोई नंबर दिख रहा है आपको, थ्री को थ्री टाइम्स किया तो कितना आया नाइन, नाइन में थ्री ऐड किए तो मेरे पास आ गया ट्वेल्व, ये तो नहीं हो सकता। ठीक है, अगला है थर्टीन, थर्टीन तेरह सते इक्यानवे, ठीक है, नाइन्टी वन में सेवन, हाँ जी, तो ये अगर नाइन्टी वन में सेवन ऐड करते हैं तो आपका आंसर आ जाता है नाइन्टी एट। क्लियर है? तो यहाँ पे जो लॉजिक दे रखा है वो क्या दे रखा है, आपके पास वैल्यू दे रखी है थर्टीन, उसको किया सेवन से मल्टीप्लाई तो आपका आंसर आया नाइन्टी वन। अब यही सेवन हमने यहाँ पे ऐड कर दिए तो आपका आंसर आ चुका है नाइन्टी एट। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन अच्छा लगा होगा। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से सेम है, सिक्स नाइन एटीन, यही जो सीरीज में रिलेशन होगा वही रिलेशन इनमें से किसी एक का होगा। चलिए अगर आप देख रहे हैं तो सिक्स से नाइन पे जाने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, प्लस थ्री का इंक्रीज करना पड़ेगा, और नाइन से एटीन पे जाने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, प्लस नाइन का इंक्रीज करना पड़ेगा। क्लियर है? तो अगर मैं देखूं तो यहाँ पे अगर मैं देखूं थ्री से नाइन पे जाने के लिए मेरे पास थ्री थ्री ज़ा कितने होते हैं, नाइन होते हैं। ठीक है, एक लॉजिक तो मेरे पास ये आ रहा है कि थ्री थ्री ज़ा नाइन होते हैं। अब यही लॉजिक मैं देखता हूँ किसी क्वेश्चन पे ट्राई करता हूँ, फोर से एट, एट से ट्वेंटी फोर, ठीक है, फोर से एट पे जाने के लिए फोर, एट से ट्वेंटी फोर पे जाने के लिए सिक्सटीन, तो फोर फोर ज़ा कितने होते हैं मेरे पास, सिक्सटीन होते हैं, ठीक है। तो मेरे पास जो इसका राइट आंसर आ रहा है वो क्या आ रहा है, यहाँ से अगर मैं देखूँ फोर प्लस फोर एट और फोर फोर ज़ा कितने हो जाते हैं मेरे पास, सिक्सटीन हो जाते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं इसका राइट आंसर देखूँ तो मेरे पास राइट आंसर ये आ रहा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर एक ये बन रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बहुत ही प्यारा लॉजिक था, क्या किया था इन्होंने, जो वैल्यू ऐड की थी उसी वैल्यू का क्या किया था, मल्टीप्लाई कर दिया था। थ्री और नाइन पे जाने के लिए थ्री को मल्टीप्लाई किया, कितना आ गया, नाइन आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे फोर से फोर मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे आ गया सिक्सटीन और हमारा आंसर आ गया ट्वेंटी फोर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास थ्री ट्वेंटी फोर, इसमें मेरे को लॉजिक ढूंढना है थ्री ट्वेंटी फोर और फोर में, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो थ्री फोर ज़ा कितने होते हैं, ट्वेल्व, और ट्वेल्व टू ज़ा मेरे पास कितने आ जाते हैं, ट्वेंटी फोर, ठीक है। एक तरह से तो ये लॉजिक है। अब यहाँ पे देखूँ तो टू एट ज़ा सिक्सटीन और सिक्सटीन टू ज़ा होते हैं मेरे पास थर्टी टू, ये तो नहीं हो सकता, फर्स्ट वाला तो नहीं आएगा, ठीक है। वन को ट्वेंटी से किया तो आ जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, हाँ जी, तो ये आ जाएगा मेरा फोर सेवेंटी टू नाइन, ठीक है। तो फोर नाइन ज़ा कितने होते हैं, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का टू टाइम्स कितना आ जाएगा, सेवेंटी टू। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सेवेंटी टू। क्लियर है। चलिए उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास थर्टी सिक्स का रिलेशन है एट्टी फोर के साथ। अब जो क्वेश्चन में दे रखा है आपसे पूछा है नेक्स्ट टू डिजिट पूछिए। अब आपको डिजिट नहीं दे रखी है, आपसे डिजिट ही पूछ ले, ठीक है। तो वही काम है, पहले क्वेश्चन पढ़ा, हमें बोला है इसका रिलेशन किसके साथ होगा, इसके साथ होगा, या फिर इसका रिलेशन इसके साथ होगा, कोई भी लॉजिक आ सकता है। चलिए अगर आप देख रहे हैं थर्टी सिक्स और एट्टी फोर किसी के मल्टीपल में आते हैं क्या, नाइन नहीं, नाइन के नो एट्टी फोर नहीं था, हाँ जी ट्वेल्व के मल्टीपल, ट्वेल्व थ्री ज़ा कितना होता है मेरे पास थर्टी सिक्स, और ट्वेल्व सेवन ज़ा कितना होते हैं एट्टी फोर। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो मेरे को दिख रहा है कि एक ही टेबल के मल्टीपल उठाए गए हैं, ठीक है। तो ट्वेंटी सेवन और फोर्टी एट ये किसी के भी मल्टीपल नहीं है, ट्वेंटी एट और फिफ्टी सिक्स, ठीक है, फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, लेकिन फोर्टीन थ्री ज़ा फिफ्टी टू होता है तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। ट्वेंटी सेवन और सिक्सटी थ्री, हाँ जी, नाइन थ्री ज़ा कितने हो गए ट्वेंटी सेवन, और नाइन सेवन ज़ा कितने हो गए मेरे पास सिक्सटी थ्री। तो ये लॉजिक मेरे पास यहाँ पे है कि जो वैल्यू उठाई है उसका थ्री टाइम, जो वैल्यू उठाई है उसका थ्री टाइम, जो वैल्यू उठाई है उसका सेवन टाइम, जो वैल्यू उठाई है उसका सेवन टाइम। तो मेरे पास राइट आंसर आ जाएगा ट्वेंटी सेवन रेशियो सिक्सटी थ्री। उम्मीद करता हूँ अच्छा क्वेश्चन लगा होगा, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था और आपने भी इसका राइट आंसर दिया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास 15 22 31। और ये जितने भी मैं क्वेश्चन यहाँ पे आपको करवा रहा हूँ ये सारे एग्जाम में आ चुके हैं, तो ऐसा मत सोचिएगा कि फालतू क्वेश्चन है, ये सारे के सारे क्या है, एग्ज़ाम ओरिएंटेड है, एग्ज़ाम में आ चुके हैं, तो हो सकता है इसी तरह से कोई लॉजिक आपसे वो नेक्स्ट एग्ज़ाम में पूछ ले। चलिए अब देखते हैं 50, 22, 31 इनमें क्या लॉजिक हो सकता है। अगर मैं इनके बीच का गैप देखूं तो यहाँ पे आ जाता है प्लस सेवन और यहाँ पे आ जाता है प्लस नाइन, तो एक तरह से तो ये आ रहा है प्राइम नंबर, ठीक है। हो सकता है जो मेरे पास यहाँ पे ऑप्शन दिए हो उनमें भी प्लस सेवन और प्लस नाइन का ही गैप हो, तो एक बार कंफर्म कर लेते हैं। ट्वेंटी और टेन में तो आ नहीं सकता, सेवन में, हाँ जी यहाँ पे सेवन, हाँ जी ये वाला ऑप्शन मेरे पास उठ चुका है, सेवन फोर्टीन ट्वेंटी थ्री। क्या किया, सेवन में प्लस सेवन फोर्टीन, फोर्टीन में प्लस नाइन ट्वेंटी थ्री, तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन अच्छा लगा होगा। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तो ये जो है ये मेरा आज का लास्ट क्वेश्चन है। उम्मीद करूंगा कि इसको आप सभी जल्द से जल्द कर दीजिए, इसको उड़ा दीजिए आप, ठीक है। मेरा करने से पहले आपका ये आंसर आ चुका होना चाहिए, मेरे को यहाँ पे आपके आंसर दिख जाने चाहिए, ठीक है। मेरा करने से पहले यहाँ पे आपके आंसर दिख रहे होने चाहिए। चलिए जी, अब नाइन फिफ्टीन ट्वेंटी सेवन, पहला काम इनके बीच का गैप देखिए कितना है। नाइन और फिफ्टीन में गैप आ गया सिक्स का, और फिफ्टीन और ट्वेंटी सेवन में ट्वेल्व का। तो अगर मैं देखूं तो ये क्या किया है, टू टाइम्स किया है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वही काम करना है हमें, टेन ट्वेंटी फाइव फिफ्टीन, यहाँ पे आ जाता है फिफ्टीन, तो यहाँ पे अगर टू टाइम्स करता तो आना चाहिए था थर्टी, ट्वेंटी, तो ये वाला तो नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ट्वेल्व ट्वेंटी थर्टी सिक्स, ठीक है। ट्वेल्व और ट्वेंटी के बीच में एट, एट का टू टाइम्स होता है सिक्सटीन, ट्वेंटी में सिक्सटीन ऐड किए तो आ जाता है थर्टी सिक्स। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। क्लियर है। तो सबसे पहले बात करते हैं type of GK based analogy, ठीक है। इसके कितने टाइप होते हैं, वहाँ वैसे तो मैंने यहाँ पे थोड़े बहुत लिखे हैं, लेकिन बहुत सारे इसके और भी टाइप होते हैं जहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है, ठीक है। सबसे पहले बात करता हूँ मैं कंट्री एंड कैपिटल। जैसे कि आपको कंट्री और उसकी कैपिटल से क्वेश्चन आ जाता है, दूसरा आ जाता है कंट्री एंड इंस्ट्रूमेंट से, ठीक है। दूसरा आ जाता है इंस्ट्रूमेंट एंड मेजरमेंट से, ठीक है। आपको पता है कुछ टूल्स होते हैं जिन, जिनका काम हम, जिनका यूज़ हम मेजरमेंट के लिए करते हैं, तो वहाँ से भी क्वेश्चन बना के दे देता है। नेक्स्ट आ जाता है क्वांटिटी एंड यूनिट, ठीक है। कईयों की क्वांटिटी बताएगा, कईयों की यूनिट पूछ लेगा, तो इस तरह से वो आपसे कुछ भी पूछ सकता है।
नेक्स्ट वो पूछ लेता है इंडिविजुअल एंड ग्रुप, ठीक है। ग्रुप में किसी जीव, किसी एनिमल के ग्रुप को किस नाम से बोला जाता है और इंडिविजुअल उन्हें क्या बोला जाता है, तो इस तरह से भी वो क्वेश्चन बना के पूछ लेता है, ठीक है। एनिमल के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन पूछता है, एनिमल बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। गेम्स के ऊपर गेम्स एंड स्पोर्ट्स, ठीक है, जैसा कि आपको पता है गेम्स एंड स्पोर्ट्स बहुत बड़ा टॉपिक है, तो इससे ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट हमारा है स्टडी एंड टॉपिक, ठीक है। स्टडी के कुछ टॉपिक हो जाते हैं, जैसे साइंस की बात करूं, ठीक है, हम साइंस पढ़ते हैं तो उससे बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं, ठीक है। और मिसलेनियस बहुत सारी इसकी एक्स्ट्रा टाइप है, जैसे स्टेट के बारे में पूछ लेगा, किसी टेंपल के बारे में पूछ लेगा, ठीक है। तो देखेंगे इसके ऊपर हम किस तरह से अप्रोच करेंगे और क्या मेथड है जिससे हम इन्हें सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हमारा एक्चुअल में होता किस तरह है, किस तरह से क्वेश्चन आता है और क्वेश्चन किस लेवल का रहता है। चलिए तो जी सबसे पहला मेरे पास क्वेश्चन दे रखा है कि बॉटनी, प्लांट एंड एंटोमोलॉजी, ठीक है। अगर मैं आपको बताऊं तो ये जो क्वेश्चन होते हैं ना, हिंदी में अगर आप करोगे तो हिंदी में आपको करने में बहुत आसानी रहती है। क्यों? क्योंकि हिंदी में इनके जो नाम होते हैं वो क्या होते हैं, समझना बहुत बहुत ईजिली आप समझ सकते हो, लेकिन इंग्लिश में थोड़ी सी कन्फ्यूज़न हो जाती है। चलिए अब आपको दिख रहा होगा बॉटनी का रिलेशन किससे होता है, प्लांट से, ठीक है। अगर मैं बोलूँ तो जो बॉटनी है इसे कहा जाता है स्टडी ऑफ प्लांट्स, ठीक है। बॉटनी क्या होती है मेरी, स्टडी ऑफ प्लांट्स। उसी तरह से जो एंटोमोलॉजी होती है ये होती है स्टडी ऑफ इंसेक्ट, ठीक है, स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स, ठीक है। जितने भी हमारे कीड़े वगैरह होते हैं, इंसेक्ट होते हैं, उसी की स्टडी को क्या बोला जाता है, एंटोमोलॉजी बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देख सकते हो तो हिंदी में भी लिखा हुआ है कीट विज्ञान, ठीक है। तो कीट विज्ञान से आप बता सकते हो कि इसका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ये जितने भी क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ ये सारे एग्जाम में आए हुए हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मैं खुद से बना के ला रहा हूँ, ये सारे एग्जाम में आए हुए हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेनू का रिलेशन दिया हुआ है फूड से, आपका पूछा हुआ है कैटलॉग का, ठीक है। अब जिस बच्चे को पता होगा कि मेनू क्या होता है, तो मेनू होता है, अगर मैं सिंपल टर्म में बोलूँ तो मेनू क्या होता है, जिसमें फूड आइटम्स की लिस्ट लिखी होती है, ठीक है। जितने भी हमारी फूड आइटम अवेलेबल होती है एक रेस्टोरेंट में, तो उसकी लिस्ट को ही हम क्या बोलते हैं, मेनू बोलते हैं। अब कैटलॉग क्या होता है, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कैटलॉग होता क्या है। जो कैटलॉग होता है ये हम जो बुक्स के नॉलेज, बुक्स की लिस्ट बना के रखते हैं, ठीक है। कैटलॉग जो होता है ये होता है बुक्स की लिस्ट, ठीक है। तो जितनी भी हमारी बुक्स की लिस्ट होंगी उसी को हम क्या बोलेंगे, कैटलॉग बोलेंगे। तो अगर यहाँ पे आप देखते हो तो ऑप्शन नंबर डी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आप भी इसका आंसर साथ साथ में देते चलिए। जिन बच्चों को ये कंसेप्ट आता है वो क्या कीजिए, अपने आंसर चेक कीजिए कि कितने सही हैं और कितने गलत है। तो यहाँ पे जो मेरा नेक्स्ट है, पल्प का रिलेशन दे रखा है पेपर के साथ, हेम्प का पूछा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे हेम्प जो है हिंदी में गलत लिख दिया है, लेकिन हेम्प का रिलेशन आपसे पूछा हुआ है, ठीक है। अब पल्प क्या होता है, जो हमारा पेपर होता है उसको बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल है, जो हम रॉ मटेरियल यूज़ करते हैं उसे ही हम क्या कहते हैं, पल्प कहते हैं, ठीक है। जितने भी हमारे रॉ मटेरियल यूज़ होता है, क्या बोलते हैं, पेपर बनाने के लिए, उसे हम पल्प कहते हैं, ठीक है। तो जो हेम्प है ये, इससे हम क्या बनाते हैं, अब बात आ जाती है सर हेम्प से क्या बनता है, ठीक है। अगर मैं देखूँ तो हेम्प से हमारे यहाँ पे बनती है रोप, ठीक है। हेम्प से हम बनाते हैं रोप, ठीक है। तो हेम्प जो होता है ये रॉ मटेरियल है किसका, ये रॉ मटेरियल है रोप बनाने का, ठीक है। तो हेम्प का रिलेशन किसके साथ आ जाता है, रोप के साथ आ जाता है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आप भी इसको ट्राई कीजिएगा, और वैसे तो जो साइंस बैकग्राउंड से होगा वो आराम से इसको कर लेगा, लेकिन जो दूसरे बैकग्राउंड से होगा उसको थोड़ी सी दिक्कत होगी। तो चलिए इसको करिए ट्राई, देखता हूँ कितने बच्चे इसका राइट आंसर देते हैं। चलिए जी, तो उम्मीद है आपने इसको ट्राई किया होगा और आपका राइट आंसर आया होगा, ठीक है। अब यहाँ पे स्टील को बोला गया है, स्टील का रिलेशन दिया हुआ है अलॉय से, ठीक है। अब स्टील का रिलेशन अलॉय से दिया हुआ है, तो स्टील क्या होती है, अगर मैं देखूं स्टील खुद ही क्या होता है, अलॉय होता है, ठीक है। स्टील क्या होती है, खुद ही एक मिश्र धातु होती है। अब आपसे पूछा है जिंक, जिंक क्या होती है, तो जिस बच्चे का साइंस बैकग्राउंड है या जिसका नहीं भी है, जो तैयारी कर रहा है उसको पता होगा, जो जनरल साइंस भी पढ़ता है उसको भी पता होगा कि जो जिंक होता है वो होती है हमारी मेटल होती है, ठीक है। तो जिंक हमारी मेटल है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो इस तरह से वो आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो इसको ज़रूर लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए जी, एनर्जी का आपका रिलेशन दिया हुआ है जूल के साथ, ठीक है। अब अगर आप यहाँ देखोगे एनर्जी जो होती है उसे हिंदी में कहा जाता है ऊर्जा, और उसका जो यूनिट होता है वो होता है जूल, ठीक है। अब आपसे पूछा है वॉल्यूम, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो वॉल्यूम का इन चारों में से कौन सा यूनिट हो सकता है, ठीक है। किलोग्राम हो नहीं सकता, कैपेसिटी हो नहीं सकता, सॉलिड हो नहीं सकता, बचा क्या, लीटर। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। मैंने अभी आपको बताया था कि साइंस बैकग्राउंड से इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। जीके बेस्ड एनालॉजी में आपके साइंस बैकग्राउंड से बहुत सारे क्वेश्चन बना के वो भेजता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
चलिए जी नेक्स्ट बोला हुआ है मलेरिया जो कि एक क्या होती है, डिसीज होती है, ठीक है। अगर आप इस क्वेश्चन को देखोगे, खुद करोगे तो आपको पता चल जाएगा मलेरिया क्या होती है, एक खुद एक डिसीज है। यहाँ पे हिंदी वाले देख लें, मलेरिया क्या है, एक रोग है। अगर यहाँ पे स्पेयर देखो, स्पेयर क्या होता है, स्पेयर होता है भाला। भाला, अब अगर भाले का रिलेशन, मलेरिया का रिलेशन उसके क्या बताया है, मलेरिया से क्या होता है, रोग होता है, तो स्पेयर क्या होगा, तलवार। तलवार तो हो नहीं सकती, घाव ये भी नहीं हो सकता, युद्ध ये भी नहीं हो सकता, तो जो जी इसका राइट आंसर होगा वो होगा वेपन, ठीक है। स्पेयर का रिलेशन किसके साथ होगा, वेपन के साथ, ठीक है। स्पेयर क्या होता है हमारा, वेपन होता है। मलेरिया क्या होता है, डिसीज होता है। चलिए उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लग रहा होगा ये आज का सेशन। चलिए जी नेक्स्ट आ जाते हैं, ब्लाइंड का रिलेशन विजुअल के साथ दिया हुआ है, डेफ का रिलेशन आपसे पूछा हुआ है, तो आप इसको खुद ट्राई कीजिए। मैं पानी पी लेता हूँ, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपने इसको ट्राई किया होगा। अब अगर आप यहाँ ऑप्शन देखो तो यहाँ पे दो ऑप्शन बिल्कुल सेम दिख रहे होंगे, ठीक है, हियरिंग और लिसनिंग, ठीक है। अगर मैं आपको बताऊं ब्लाइंड की जो बीमारी होती है उसे कहा जाता है विजुअल इफेक्ट, ठीक है। जो हमारे ब्लाइंड होते हैं उन्हें जो बीमारी होती है उसे कहा जाता है विजुअल अफेक्ट, ठीक है, वो विजुअली अफेक्टेड होते हैं, ठीक है। अब जो डेफ होगा वो क्या होगा, वो इनमें से तो कोई भी नहीं होगा, सुनवाई, सुनना, ठीक है, ध्वनि, उसको जो बीमारी को बोला जाता है उसे बोला जाता है अडॉटरी, ऑडियोटरी, ठीक है। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। डेफ को जो बीमारी होती है या डेफ को जो इफेक्ट बोला जाता है उसे इफेक्ट होता है ऑडियो का, ठीक है। उसे कौन सा इफेक्ट होता है, ऑडियो का। तो इसलिए जो इसका राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। एग्जामिनर क्या होता है, बहुत चालाक होता है, वो आपसे इस तरह के ऑप्शन भी डाल देता है कि आपको लगे ब्लाइंड का मतलब उसे दिख नहीं रहा, तो डेफ का मतलब क्या होगा, उसको सुनाई नहीं दे रहा। लेकिन इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन नहीं होगी, जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा इसका, ऑप्शन नंबर बी। क्यों, ब्लाइंड का जो जो पर्सन ब्लाइंड होता है उसे क्या बीमारी होती है या अफेक्ट होता है उसे बोलते हैं विजुअल अफेक्ट, ठीक है। उसी तरह डेफ को होता है ऑडिटरी अफेक्ट। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलो जी नेक्स्ट है, ये मेरे पास बोला हुआ है पॉ कैट हूफ, ठीक है। अब अगर आप इसको देखोगे तो क्या होगा, ठीक है, अगर आप हिंदी में देख रहे हो तो आपको हिंदी में इजीली समझ आ जाएगा। पाव का मतलब होता है पंजा, किसका, बिल्ली का, ठीक है। लेकिन यहाँ पे चलो हिंदी वाले तो इसको आराम से कर लेंगे, लेकिन ऑप्शन हो सकता है आपको वहाँ पे वो इस तरह से ऑप्शन ना दे। हिंदी में वैसे तो इजी हो जाता है, लेकिन क्या पता वो पाव को पाव ही लिख दे, कैट को कैट ही लिख दे, और हुफ को हुफ ही लिख दे, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि होता क्या है। तो जो पाव होता है वो बिल्ली के पंजे को बोला जाता है, तो हुफ किसका होता है? तो यहाँ पे अगर आप देख रहे हो खुर, खुर होता है घोड़े का, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। चलिए जी नेक्स्ट आ जाते हैं। नेक्स्ट मेरे पास दे रखा है ऑर्नामेंट गोल्ड नीडल, ठीक है। अब आप इसको खुद भी ट्राई कीजिए और मैं भी बताता हूँ इसका क्या राइट आंसर होगा, ठीक है। अगर मैं इसको देखूं तो मेरे को क्या बोला है, ऑर्नामेंट गोल्ड, ठीक है। अब जो गोल्ड होता है ना, उसी के आभूषणों को, जब गोल्ड के आभूषण बनते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, ऑर्नामेंट बोलते हैं, ठीक है। हिंदी में भी देख सकते हो, सोने के जितने भी आभूषण होते हैं वो रिलेशन यहाँ पे दे रखा है। तो सुई किससे बनती है, ठीक है। अब सुई जो बनती है धागे से तो बनती नहीं, सुई चुभना, चुभना का तो यहाँ सेंस नहीं है, कसीदा, कसीदा का भी कोई सेंस नहीं है। तो सुई का रिलेशन किसके साथ हो जाएगा, स्टील के साथ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो सुई होती है वो किससे बनती है, स्टील से बनती है। क्लियर है। तो जो यहाँ पे राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। मैं थोड़ा सा बीमार हूँ, मेरे को कोल्ड हो रखा है, तो हो सकता है थोड़ी सी आवाज़ कम आ रही हो, तो आप थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए जी नेक्स्ट मेरा रिलेशन दे रखा है कैंडल और वैक्स का, पेपर से आपका रिलेशन पूछा है। अगर आप ये क्वेश्चन देखोगे तो इसी तरह का हमने क्वेश्चन ऑलरेडी कर रखा है, ठीक है। कैंडल का रिलेशन जो होता है वैक्स से होता है, मतलब जो कैंडल बनती है वो किससे बनती है, वैक्स से बनती है, ठीक है। वैक्स क्या है, उसका रॉ मटेरियल है, ठीक है। वैक्स मेरे पास क्या है, रॉ मटेरियल, किसके लिए, कैंडल बनाने के लिए, ठीक है। तो कैंडल बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल यूज होता है उसे कहा जाता है वैक्स। तो पेपर बनाने के लिए अभी हमने सीखा कौन सा, पल्प। तो पेपर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए जी, उम्मीद करता हूँ आपने इसको किया होगा। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत बार पेपर में आया हुआ है, तो जो बच्चा जानता है वो इसका कमेंट ज़रूर करे और मैं देखना चाहता हूँ ये क्वेश्चन कितने बच्चे करते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं बताता हूँ अब इसका क्या लॉजिक है। जो हॉर्स होता है ना, हॉर्स, वो जो आवाज़ निकालता है उसे ये वाली आवाज़ बोलते हैं, ठीक है। हॉर्स जो आवाज़ निकालता है उसे क्या बोला जाता है, ये वाली नीग बोला जाता है। जो हॉर्स की साउंड होती है उसे नीग बोला जाता है। अब जैकल का रिलेशन पूछा है, जैकल किसकी साउंड होती है, तो जैकल जो होती है होती है हाउल की, ठीक है। फूंक जिसे हिंदी में कहा जाता है, सियार जो साउंड निकालता है उसे कहा जाता है फूंक, ठीक है। तो ये बहुत बार पेपर में रिपीट होता है क्वेश्चन, तो इसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माना जाता है, तो आप इसको ज़रूर लिखिए, लिख लीजिएगा या ट्राई कर लीजिए।
चलिए जी नेक्स्ट आ जाते हैं। नेक्स्ट मेरे पास स्कल्पचर जो होता है वो स्टैचू बनाता है, तो पोइट क्या काम करता है, ठीक है। अगर आप हिंदी में देखो तो यहाँ पे बोला है मूर्तिकार क्या करता है, मूर्ति बनाता है। तो कवि क्या करेगा, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए इनमें से कवि पेन तो नहीं आएगा, कैनवस भी नहीं आएगा और छेनी भी नहीं आएगा, तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वर्स हो जाएगा। वर्स क्या होती है, ये पोइम ही, इसी को ही वर्स कहा जाता है, पोइम के ही हिस्से को क्या कहा जाता है, वर्स कहा जाता है। जैसे मूर्तिकार क्या करता है, मूर्ति बनाता है, तो जो कवि होता है वो क्या करता है, पोएम लिखता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो इस तरह से जो है हमारे पास क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ठीक है। चाहे आप एसएससी का एग्जाम दो, Railway का दो, कोई भी एग्जाम दो, वहाँ पे इसी तरह का एनालॉजी का क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। बस आपको इसकी नॉलेज होनी चाहिए। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास, सेल का रिलेशन टिश्यू के साथ दे रखा है, एटम का रिलेशन पूछा है, ठीक है। अब जो बच्चा साइंस बैकग्राउंड का होगा उसे तो पता होगा कि सेल जो होते हैं टिश्यू से बनते हैं, ठीक है। जो हमारा सेल होता है वो किससे बनता है, टिश्यू से बनता है, क्लियर है। अगर सेल टिश्यू से बनता है तो एटम किससे बनता है, ठीक है। तो जो मेरा एटम होता है वो बनता है मॉलिक्यूल से, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। क्यों? क्योंकि सेल बनता है टिश्यू से, तो एटम बनेगा मॉलिक्यूल से। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है, बताइएगा, आप इसको खुद करिएगा। अब यहाँ पे क्वैक, डक और बेलोज, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखो क्वैक जो होती है एक साउंड होती है, वो किसके द्वारा होती है, डक जो साउंड प्रोड्यूस करती है उसे बोला जाता है क्वैक, ठीक है। डक की ही साउंड को क्या बोला जाता है, क्वैक, ठीक है। तो जो वेलो होता है, वेलो किसकी साउंड होती है, अगर आप इसको देखो तो जो वेलो होती है ये होती है बुल की, ठीक है। जो हमारा बुल होता है, जो हमारा बुल होता है उसी की साउंड को बोला जाता है बेलो, और डक की साउंड का रिलेशन दे रखा है क्वैक से, क्लियर है। तो यहाँ पे आपको जो रिलेशन दे रखा है एनिमल की साउंड के ऊपर दे रखा है, ठीक है। और ये सारे के सारे पेपर में आए हुए क्वेश्चन है, ठीक है। तो सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन है जामा मस्जिद दिल्ली और रेड स्क्वायर, ठीक है। अब एक तरह का इस तरह का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा जहां पे टेम्पल या मस्जिद इनकी लोकेशन दी होगी और उसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा होगा। जैसे आप सभी को पता है जामा मस्जिद कहाँ पे है, दिल्ली में है। तो जो आपका रेड स्क्वायर है वो कहाँ पे है, तो जो आपका रेड स्क्वायर है वो है मॉस्को, ठीक है। तो जितने भी आपकी इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स हैं, ठीक है, आपको पता ही होगा, ठीक है, जितनी भी आपकी इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स है, किसने कब बनाई, कहाँ पे बनी है, कहाँ पे उसका कौन सा स्टैचू कहाँ पे है, ये आपको पता होना चाहिए। तो आप इस तरह का क्वेश्चन आराम से करके ले जाओगे। चलिए जी।
ठीक है जी। नेक्स्ट आ जाते हैं स्नेक, फैंग और बी, ठीक है। अब अगर आप इसको देखो तो क्या बोला हुआ है, स्नेक का रिलेशन किसके साथ दिया हुआ है, फैंग के साथ। मतलब जो हमारा सांप होता है जब वो काटता है तो जो उससे, जो उसका क्या बोलते हैं उसको, काटने के बाद जो पॉइजन होता है, जिससे पॉइजन अंदर जाता है, उसे बोला जाता है, इस प्रोसेस को बोला जाता है फैंग, ठीक है। तो जो हमारी वी है, जो मधुमक्खी है, जो उसको काटती है, उसे क्या कहा जाता है, तो अगर आप हिंदी में देखोगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डंक, ठीक है। मधुमक्खी के काटने को हम क्या बोलते हैं, स्टिंग या फिर डंक, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। यहाँ पे तो आपको ऑप्शन हिंदी में दिए हुए हैं, लेकिन वहाँ पे इस तरह से नहीं आएगा, वहाँ पे वो स्टिंग को ऐसे ही लिख के देगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसे भी पता है आप हिंदी में इसको जल्दी से कर लोगे। तो तैयारी जब कर रहे हो तो आपको इन चीज़ों का नॉलेज होना चाहिए। चलिए जी, नेक्स्ट आ जाते हैं डार्विन एवोल्यूशन आर्किमिडीज, ठीक है, आर्किमिडीज, ठीक है। अब जो बच्चा साइंस बैकग्राउंड का है या जिस जो जनरल साइंस पढ़ता है उसको पता होगा डार्विन की थ्योरी जिसको बोला जाता है एवोल्यूशन, ठीक है। ये क्या थी, डार्विन की थ्योरी थी जिसको बोला जाता है एवोल्यूशन, डार्विन की विकास की थ्योरी थी। तो आर्किमिडीज की जो थ्योरी थी उसका क्या नाम था, तो उसका नाम था ऑप्शन नंबर सी, बोयोन्स, या क्या बोलते हैं इसको, बियॉन्से, ठीक है, हिंदी में बोलो तो तैराब, ठीक है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ये क्या थी, इसकी थ्योरी थी। चलिए जी, चलिए जी, क्रिंज, क्रिंज से फियर your यान, ठीक है। क्रिंज अगर आप हिंदी में देखो तो यहाँ पे लिखा हुआ है जमाई लेना, क्रिंज और डर, ठीक है। अब ये क्रिंज और फियर का क्या रिलेशन है, क्रिंज बता रहा है एक जो डर की सिचुएशन में जो हमारा रिएक्शन होता है उसे हम कहते हैं क्रिंज, ठीक है। जब इंसान डरा होता है तो जो उसका रिएक्शन, रिएक्शन होता है उसे कहा जाता है क्रिंज। अब जमाई लेना, जमाई लेना कब होता है, जब आप गुस्से में हो या क्रोधित हो, चिंतित हो या प्रतिक्रिया कर रहे हो, नहीं, नहीं जी, जब आप क्या हो, बोर हो, ठीक है। तो जब आप बोर होंगे तभी आप क्या करोगे, जमाई लोगे। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए जी, बहुत बार पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, हमें भी लेके आना था, तो करते हैं इसका क्या आंसर होगा। आप इसको कीजिए, मैं पानी पी लेता हूँ, ठीक है। आपको बोला है कार्डियोलॉजी, ठीक है। कार्डियोलॉजी का रिलेशन आपके साथ किसके साथ दे रखा है, हार्ट के साथ, ठीक है।
अब अगर आप देखोगे तो कार्डियोलॉजी होती क्या है? कार्डियोलॉजिस्ट होता है जो हार्ट को देखता है, ठीक है। हार्ट के मैं बोलूँ तो ब्रांच जो कार्डियोलॉजी जो होती है ये हार्ट की ब्रांच होती है, ठीक है। ये होती है ब्रांच, ये स्टडी करते हैं हार्ट की, उसे हम कहा जाता है कार्डियोलॉजी, ठीक है। तो जो जूलॉजी होगी ये किससे रिलेटेड है? तो जूलॉजी इंसेक्ट का तो हमने पढ़ लिया था, प्लांट का भी उसमें था, रोगाणु का हमें नहीं पढ़ा है, लेकिन हमें पता है जो जूलॉजी होती है वो होती है रिलेटेड एनिमल से, ठीक है। तो जो जूलॉजी होती है इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। जूलॉजी किससे रिलेट करती है? एनिमल से रिलेट करती है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपने भी ये क्वेश्चन ट्राई किए होंगे और आपके भी आंसर आ, ठीक है। ये क्वेश्चन सीजीएल 2020 में आ चुका है, तो आप इसको अटेम्प्ट कीजिए और मेरे को अपना आंसर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास क्या बोला गया है कि डिप्रेशन जो रिलेटेड है मूड से, इंसोमेनिया किससे रिलेटेड है, ठीक है। अगर आपको मैं यहाँ पे हिंदी में ऑप्शन दे देता ना तो आप इसको आराम से कर लेते। क्यों? क्योंकि हिंदी में ऑप्शन देखना आसानी से हो जाता है, जैसा कि हमने आ, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि हिंदी में हम ईजिली इन चीज़ों को कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या है कि डिप्रेशन से का रिलेशन हमें मूड से दिया है, तो जो हमारा इंसोमेनिया होता है ये रिलेट करता है हमारा स्लीप से, ठीक है। इसका एक्चुअल में मतलब क्या होता है, जिन लोगों को रात को नींद नहीं आती उन्हें हम इंसोमेनिया कहते हैं। क्लियर है? जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए जी, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आप इसको अटेम्प्ट कीजिए और मेरे को अपना आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। मेरे को थोड़ा सा कोल्ड हो रखा है तो शायद मेरी आवाज़ इतनी अच्छी ना आ रही हो, लेकिन फिर भी ट्राई कीजिएगा। चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को। चलिए जी, उम्मीद करता हूँ आपने इस क्वेश्चन को कर लिया होगा। अब अगर आप देखोगे तो 17 का रिलेशन 293 के साथ है और 21 का रिलेशन 445 के, के साथ। क्लियर है? अगर आपको याद हो 17 का स्क्वायर कितना होता है, तो 17 का स्क्वायर होता है 289। क्लियर है? अगर मैं उसमें 4 ऐड कर दूं तो मेरे पास एक नंबर तो आ जाता है 293। अब एक बार इसको भी कंफर्म कर लेते हैं, ठीक है। 21 का स्क्वायर कितना होता है? 21 का स्क्वायर होता है 441। क्लियर है? अगर मैं इसमें 4 ऐड कर दूं तो यहाँ पे भी क्या आ जाता है, 445 आ जाता है। मतलब इन्होंने क्या किया है, जो हमारा नंबर है उसका स्क्वायर प्लस 4 का एडिशन किया हुआ है। अगर आप 488 को देखो तो ये किस नंबर के स्क्वायर के आसपास है, तो अगर आप देखोगे तो 22 का जो स्क्वायर होता है वो कितना होता है, 484। क्लियर है? अगर आप उसमें 4 ऐड कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 488 और यही इसका राइट आंसर है। क्लियर है? तो जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। उम्मीद करता हूँ आपने इसका आंसर निकाल लिया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
चलिए जी, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ऑलरेडी एग्जाम में आज आया हुआ है, तो करिए आप इसको ट्राई, फिर मैं बताता हूँ इसका सोल्यूशन। ठीक है, उम्मीद है आपने इसको ट्राई किया होगा और आपका रिजल्ट अच्छा ही रहा होगा, आपने इसका आंसर निकाल दिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या लॉजिक लगा हुआ है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मेरे पास नंबर दे रखा है थर्टीन और उसका रिलेशन है फोर के साथ, ठीक है। यहाँ पे सिक्सटीन और उसका रिलेशन है फाइव के साथ, ठीक है। अगर मैं ऐसे देखूँ फाइव थ्री ज़ा मेरे पास कितने होते हैं, सिक्सटीन होते हैं, ठीक है, सॉरी फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होते हैं, क्लियर है। क्या लिखा, फाइव थ्री ज़ा मेरे पास आ गए फिफ्टीन, अगर उसमें मैं वन का एडिशन कर दूँ तो मेरे पास नंबर आ जाता है सिक्सटीन। लेकिन क्या यही लॉजिक है, देखते हैं। फोर थ्री ज़ा कितने होते हैं, ट्वेल्व, ट्वेल्व में अगर वन ऐड कर दूँ तो मेरे पास आ जाएगा थर्टी। चलिए जी, लॉजिक तो हमारा कंफर्म हो गया। अब नाइनटीन का रिलेशन किससे बनेगा, यहाँ पे अगर आप देखोगे पाँच तीन छः दो, अगर मैं सिक्स थ्री ज़ा करूँ तो मेरे पास कितना आता है, सिक्स थ्री ज़ा होते हैं एटीन प्लस वन मेरे पास आ जाता है नाइनटीन। यहाँ पे जो मेरा राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। क्लियर है, उम्मीद करता हूँ आपने इसका राइट आंसर दिया होगा। चलिए जी, अब इस क्वेश्चन को कीजिएगा आप और फिर मैं बताता हूँ इस क्वेश्चन को क्या करना था और इसका क्या आंसर आना था। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपने इसको ट्राई किया होगा। अब जो बच्चा इस क्वेश्चन को सीधे ही कर लेगा बिना पढ़े हुए, वो यहाँ पे एक गलती कर लेगा। क्या, यहाँ पे इन्होंने आपको लाइन लिख के दी हुई है, not related the same way as the number of the following set. ठीक है, अगर आपने ये लाइन नहीं पढ़ी है और आपने इसका आंसर निकाल दिया है तब आप क्या कर दोगे, गलती कर दोगे। यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया हुआ है कि not related, मतलब इनमें से एक ऐसा डिजिट होगा जो ये रिलेशन नहीं बना रहा होगा। अब जो हमारे पास नंबर दे रखा है वो क्या दे रखा है, सबसे पहले नंबर देखते हैं सेवन ट्वेंटी वन फोर्टी। ठीक है, अब अगर आप देखोगे सेवन के ही टेबल में ट्वेंटी वन आता है और सेवन के ही टेबल में फोर्टी नाइन आता है, मतलब ये जो रिलेशन है आसपास टेबल से ही है। अब आप बोलोगे सर कैसे, तो सेवन थ्री ज़ा कितने होते हैं ट्वेंटी वन और सेवन का स्क्वायर कितना होता है फोर्टी नाइन। ठीक है, सेवन का स्क्वायर कितना होता है फोर्टी नाइन। चलिए जी, अब पहली ऑप्शन देखते हैं सिक्स एटीन थर्टी सिक्स। ठीक है, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स और सिक्स थ्री ज़ा एटीन, मतलब ये वाला और ये वाला बिल्कुल सेम है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर। ठीक है, एट का स्क्वायर दे रखा है सिक्सटी फोर और एट थ्री ज़ा कितने हो जाएंगे मेरे पास ट्वेंटी फोर। क्लियर है, यहाँ पे भी रिलेशन लग रहा है। अगले नंबर को मैं देखता हूँ फाइव फिफ्टीन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। फाइव का square twenty five, five three ज़ा फिफ्टीन, यहाँ पे भी रिलेशन लग रहा है। लेकिन अगर आप लास्ट नंबर को उठाओ ना, नाइन ट्वेंटी सेवन सेवेंटी टू, तो यहाँ पे आप देखोगे नाइन थ्री ज़ा कितने होते हैं, ट्वेंटी सेवन, और नाइन का स्क्वायर एक्चुअल में होता है कितना है, एट्टी वन, क्लियर है। तो यहाँ पे क्या आ रखा है, सेवेंटी टू, तो यहाँ पे ये वाला इनसे रिलेट नहीं कर रहा है, क्लियर है। तो जो मेरा राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, option number C, sorry option number D, जो इस रिलेशन में नहीं आ रहा, क्लियर है। उम्मीद करता हूँ आपने इस क्वेश्चन को कर लिया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम में आया हुआ है, आप इसको खुद ट्राई कीजिए, फिर मैं बताता हूँ इसके पीछे का लॉजिक, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपको कम से कम बीस सेकंड लगने चाहिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, और क्योंकि ये एग्ज़ाम में आया हुआ है तो इस तरह से आपको लॉजिक पूछा जा सकता है। तो मैं जितने भी क्वेश्चन उठा के लाता हूँ सारे एग्ज़ाम ओरिएंटेड होते हैं, तो उनको आप प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। क्यों? क्योंकि अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आने वाले एग्ज़ाम में आपकी हेल्प होगी। चलिए जी देखते हैं, हमारे पास नंबर दे रखा है twenty four ten three ninety two, ठीक है। अब twenty four ten three ninety two इनके बीच में क्या रिलेशन हो सकता है? अगर आप देखें ट्वेंटी फोर में अगर मैं माइनस दस कर दूं तो मेरे पास लॉजिक आ रहा है फोर्टीन, ठीक है। फोर्टीन का स्क्वायर कितना होता है, वन नाइन्टी सिक्स, ठीक है। अभी भी मेरे पास जो नंबर चाहिए था वो नहीं आया है, लेकिन अगर आप वन नाइन्टी सिक्स का टू टाइम्स करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, थ्री नाइन्टी टू आ जाएगा, ठीक है। तो इसके पीछे जो लॉजिक था क्या किया था, फर्स्ट नंबर को सेकंड नंबर से सब्ट्रैक्ट किया था, जो वैल्यू आई थी उसका स्क्वायर किया था और उसका टू टाइम्स कर दिया था, ठीक है। तो इस तरह से इन्होंने इसका लॉजिक निकाला था। अब नेक्स्ट मेरे पास नंबर दे रखा है twenty six twelve three sixty nine, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स में से ट्वेल्व गए तो मेरे पास आ जाता है फोर, टू में से फोर्टीन, फोर्टीन का स्क्वायर नहीं, ये तो अभी हमने देखा है, तो ये आना चाहिए था थ्री नाइन्टी टू, यहाँ पे है थ्री सिक्स नाइन, ये नहीं होगा। चलिए जी नेक्स्ट डिजिट भी, अच्छा नेक्स्ट ऑप्शन भी सेम दे रखा है, मैंने दो बार उठा लिया है। नेक्स्ट ऑप्शन को देखते हैं, ट्वेंटी नाइन में से एटीन को सब्ट्रैक्ट करता हूँ तो मेरे पास आ जाता है इलेवन, और इलेवन का स्क्वायर कितना होता है वन टू वन, ठीक है। अगर मैं इसका टू टाइम्स करूँ तो मेरे पास आ जाएगा टू फोर टू, ठीक है। तो जो मेरा राइट आंसर होगा, मैं इसको थोड़ा सा यहाँ लिखता हूँ क्योंकि आपको दिख नहीं रहा होगा, ठीक है। सॉरी, मैं थोड़ा सा इसको यहाँ पे लिखता हूँ, ऑप्शन नंबर सी थी मेरे पास।
ट्वेंटी नाइन, इसमें से मैंने एटीन सब्ट्रैक्ट किया तो नाइन में से एट गए, टू में से वन, तो अगर इलेवन का स्क्वायर करें तो वन ट्वेंटी वन और इसका टू टाइम्स करें तो मेरे पास आंसर आ जाएगा टू फोर टू। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, बहुत ही प्यारा लॉजिक था, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो इन लॉजिक को आप छोड़िएगा मत। ठीक है, अगर आप इस वीडियो पे आए हो तो इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ से आपको कुछ ना कुछ सीखने को ही मिलेगा। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत प्यारा क्वेश्चन है, उम्मीद करता हूँ कि आप इसको करोगे और मेरे को इसका आंसर दोगे। चलिए आप इसको खुद ट्राई कीजिए। तो मेरे पास वैल्यू दे रखी है, मेरे पास वैल्यू दे रखी है सिक्सटीन का रिलेशन वन फोर्टी फोर के साथ। ठीक है, सिक्सटीन का रिलेशन वन फोर्टी फोर के साथ, ट्वेंटी एट का रिलेशन मेरे को निकालना है किसके साथ आए। तो अगर आप देखोगे तो सिक्सटीन का रिलेशन वन फोर्टी फोर के साथ कैसे हो सकता है? अगर आपको टेबल याद होंगे तो आपको पता होगा सिक्सटीन नाइन ज़ा कितने होते हैं, वन फोर्टी फोर होते हैं कि नहीं होते? होते हैं सर। अब नाइन कहाँ से आया होगा? अगर आप सिक्सटीन का हाफ करते हो तो सिक्सटीन का हाफ कितना होता है, एट, उसमें प्लस वन कर दूँ तो मेरे पास वैल्यू आ जाएगी नाइन। ठीक है, एक लॉजिक हो सकता है, देखते हैं। अब हमारे पास ट्वेंटी एट है, इसका हाफ हो जाएगा फोर्टीन, प्लस वन तो आ जाएगा फिफ्टीन। ठीक है, अगर मैं ट्वेंटी एट को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मेरे पास आ जाएगा फोर्टी ज़ीरो फोर कैरी दस आठ अठारह चार बाईस, दो यहाँ पे, दो यहाँ पे, दो दो चार, फोर ट्वेंटी। जी हाँ, फोर ट्वेंटी मेरे पास आ रहा है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए है। क्लियर है? तो यहाँ पे जो मेरे पास राइट आंसर आपको देखने को मिल रहा है वो कौन सा है, फोर ट्वेंटी, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, लॉजिक क्या था इसके पीछे? बहुत ही प्यारा लॉजिक था। इन्होंने क्या किया था, जो आपके पास डिजिट दे रखा था उसका हाफ कर दिया था और उसमें प्लस वन कर दिया था। ठीक है, जैसे सिक्सटीन था उसका हाफ किया, उसमें प्लस वन किया, आपकी जो वैल्यू आई उसको उससे मल्टीप्लाई करके रिजल्ट को लिख दिया। ठीक है, ट्वेंटी, ट्वेंटी एट का हाफ होता है फोर्टीन, इसमें प्लस वन किया तो आ गया फिफ्टीन, ट्वेंटी एट को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई किया तो मेरे पास आ गया फोर ट्वेंटी। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन फिर से रिपीट हो गया है, शायद अभी किया था हमने ना, हाँ ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ठीक है, चलिए जी अब आ जाते हैं थोड़ी जनरल नॉलेज बेस्ड एनालॉजी के ऊपर। ठीक है, मैंने आपको बताया था ये तीन तरह की होती है, एक होती है अल्फ़ा अल्फ़ा अल्फ़ाबेट वेस्ट, दूसरी होती है नंबर वेस्ट और तीसरी होती है जनरल नॉलेज वेस्ट, ठीक है। तो ये जो जनरल नॉलेज की है, अगर आपने मेरी पहली क्लासेस नहीं देखी हैं तो आप उनको देखिएगा, आपको पता चल जाएगा उसमें हमने किस तरह के क्वेश्चन किए थे। चलिए अब मेरे पास यहाँ पे अगर मैंने फिर से आपको बोला हिंदी में दिया होता तो आप इसको आराम से कर लेते, लेकिन अब दिक्कत कहाँ पे आएगी कि ये इंग्लिश में दे रखा है, ठीक है। लीव्स को बोला है रसल और आपसे पूछा है आउल का, ठीक है। अब आपको पता होगा कि जो हमारी पत्ती होती है, लीव्स जो होती है, जब वो सूख जाती है तो उसको जब हम उसको जब हम उससे सूखने के बाद जब उसको पीसते हैं तो जो आवाज़ आती है उसे कहा जाता है रसल, ठीक है। जो उसको मसल मसलते हैं तो जो आवाज़ आती है उसे कहा जाता है रसल, ठीक है। उसी तरह से जो आउल होता है वो एक आवाज़ निकालता है, उस आवाज़ को बोला जाता है हूट, ठीक है। तो ये जो लीव होगा, जो आपका पत्ता होगा, जब आप उसको मसलोगे, जब वो सूख जाएगा उसको मसल दोगे तो जो कड़कड़ की आवाज़ आती है उसे कहा जाता है रसल। वैसे ही जो आपका आउल होता है या जिसे हम हिंदी में बोलते हैं उल्लू, तो जो आवाज़ करता है उसे कहा जाता है हूट। क्लियर है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? तो जो जनरल नॉलेज वेस्ट होते हैं ना, ये आपके नॉलेज को चेक करते हैं कि आपको कितना आता है कितना नहीं आता, ठीक है। ये आपके नॉलेज के ऊपर बैठे हुए होते हैं, ठीक है। ये ऑलरेडी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, इसलिए मैंने आपको ये करवा दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से नंबर के ऊपर है, बहुत ही प्यारा लॉजिक है, आप इसको खुद ट्राई कीजिए। वैसे तो इसको 10 सेकंड में नहीं लगने चाहिए, क्यों? क्योंकि ये नंबर देख के ही आप इसका आंसर बता सकते हो, सामने ही दिख रहा है। अगर आप यहाँ पे देखोगे सिक्स नाइन फोर्टी फाइव कैसे हो सकता है, ठीक है। अगर मैं देखूं इन दोनों को, अगर मैं एडिशन कर दूं तो मेरे पास आ जाता है 15, आता है कि नहीं आता? छः नौ कितना होते हैं 15, और इन दोनों का एक डिफरेंस ले लूँ तो वो आ जाता है 3, ठीक है। अगर मैं 15 का 3 टाइम्स कर दूं तो मेरे पास आंसर आ जाएगा 45, ठीक है। यहाँ पे मेरा ये लॉजिक बन रहा है। अब ऑप्शन उठाते हैं, सबसे पहले मैंने उठाई सेवन फोर फोर्टी एट, ठीक है। सेवन और फोर का सम हो गया ग्यारह, सेवन में से फोर गए तो आया थ्री, तो सेवन थ्री इलेवन थ्री होते हैं थर्टी थ्री, ये वाली ऑप्शन एलिमिनेट हो गई। अगली देखते हैं टू एट फोर्टी सिक्स, यहाँ पे इनका सम आ गया टेन, एट में से टू गए सिक्स, तो ये भी ऑप्शन गलत है। अगली देखते हैं eight ten thirty six, eight और टेन के बीच का रिलेशन आ गया एटीन और टेन यहाँ पे हाँ जी दो, तो एटीन टू ज़ा कितने होते हैं थर्टी सिक्स, तो जो इसका राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। क्लियर है? उम्मीद करता हूँ आपने भी इसको कर लिया होगा।
बहुत ही प्यारा लॉजिक था, इसमें कुछ नहीं था। जो आपके पास नंबर दिया था उसको पहले एडिशन किया, फिर उसका जो सब्ट्रैक्शन, ठीक है, एडिशन करने के बाद जो वैल्यू आई उसको सब्ट्रैक्शन करने के बाद जो वैल्यू आई उन दोनों को मल्टीप्लाई किया और आपका आंसर आ गया। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए जी ठीक है, ये फिर से जनरल नॉलेज के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। आपको बोला है फार्मर का रिलेशन फील्ड के साथ दे रखा है, ठीक है, एक मिनट, यहाँ पे आपको फार्मर का रिलेशन फील्ड के साथ दे रखा है और आर्टिस्ट का रिलेशन आपसे पूछा हुआ है। अगर आप देखोगे जो हमारे फार्मर होते हैं वो कहाँ काम करते हैं, तो वो काम करता है फील्ड में, ठीक है, फार्मर काम करता है फील्ड में। तो जो आर्टिस्ट लोग हैं वो कहाँ काम करते हैं, वो अगर आप इन ऑप्शन में देखो तो हीरो तो उनका प्रोफेशन है, एक्टर भी उनका प्रोफेशन है, एक्शन वो काम करते हैं जो एक्शन होता है, ठीक है, लेकिन बोला है वो काम कहाँ करते हैं, तो वो काम करते हैं थिएटर में। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, आर्टिस्ट रिलेटेड किससे है, थिएटर से रिलेटेड है। चलिए जी, बहुत ही इजी क्वेश्चन था, ठीक है, और एग्जाम में आया हुआ है तो इसलिए हम इसको स्किप नहीं। चलिए एक और क्वेश्चन, ये आपके आरआरबी के एग्जाम में आया था, जो Railway का एग्जाम होता है उसमें आया हुआ था। तो अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको अटेम्प्ट कीजिए, फिर मैं बताता हूँ क्या बोला है। आपको बोला है कि जो हमारा स्टडी है उसका रिलेशन दे रखा है नॉलेज के साथ, ठीक है, स्टडी का रिलेशन दे रखा है नॉलेज के साथ। आपसे पूछा है वर्क का क्या नॉलेज होता है या वर्क किससे रिलेट करता है, ठीक है। आपको पता है अगर आप स्टडी करोगे तो आपको क्या आएगा, नॉलेज ही आएगा, ठीक है, हमें सभी को पता है। हम जितनी स्टडी करते जाएंगे उतना ही हमें क्या होगा, नॉलेज होगा, ठीक है। और जितना हमारा वर्क होगा उतना ही हमारे पास क्या होगा, सैलरी होगी नहीं, उतनी ही हमें ट्रेनिंग मिलेगी ये भी नहीं, एम्प्लॉयमेंट नहीं। तो ऑप्शन नंबर बचा ए, जितना हम वर्क करेंगे उतना ही हमारे पास क्या होगा, एक्सपीरियंस होगा। तो जी इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। जैसे स्टडी रिलेटेड है नॉलेज से, वैसे ही वर्क रिलेटेड है किससे, एक्सपीरियंस। चलिए बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए जी देखिए, आप इसको भी खुद ट्राई कीजिएगा, ये ऑलरेडी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन, ठीक है, तो आप इनको स्किप मत कीजिएगा कि आप सोचेगी सर छोड़ देते हैं और कहीं और से देख लेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं जितने भी क्वेश्चन लेके आता हूँ ये एग्जाम में आए हुए होते हैं। चलिए देखते हैं क्या पूछा है। इलिटरेट एजुकेटेड, अगर आप इनके बीच में रिलेशन देखो तो जो एजुकेटेड है उसी का उल्टा क्या होता है, इलिटरेट होता है, ठीक है। पढ़ा लिखा इंसान और अनपढ़ इंसान, ठीक है, इन दोनों का क्या है, ऑपोजिट दे रखा है।
हमारे को पढ़े लिखे का ऑपोजिट दे रखा है। अगर आप देखो तो फूड का ऑपोजिट क्या होगा? फूड का ऑपोजिट रिवर या वेल तो हो नहीं सकता, रेन भी नहीं हो सकता। तो यहाँ पे ऑप्शन सिर्फ एक बची, वो बची ड्राउट, ठीक है। ड्राउट का मतलब होता है अकाल, ठीक है। अगर अकाल होगा तो आपका फूड नहीं होगा। वैसे एजुकेटेड का उल्टा क्या होता है? इलिटरेट। अगर एजुकेटेड है तो इलिटरेट भी होंगे, फूड है तो उसका रिलेशन किसके साथ होगा? ड्राउट के साथ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए जी, फिर से नंबर वाला क्वेश्चन आ गया है, आप इसको करिए ट्राई और फिर मैं बताता हूँ इसके पीछे का लॉजिक, ठीक है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, देखते हैं इसके पीछे क्या लॉजिक है। अगर आप देखोगे तो फोर थ्री नाइनटीन, ठीक है, फोर थ्री नाइनटीन हमें दे रखा है। तो फोर थ्री नाइनटीन कैसे बना होगा? तो सबसे पहले अगर आप फोर को उठाओगे तो फोर का स्क्वायर कितना होता है? सिक्सटीन। अगर सिक्सटीन में अगर आप प्लस थ्री कर दोगे तो आपकी डिजिट क्या आ जाएगी? नाइनटीन आ जाएगी। ये एक लॉजिक हो सकता है, लेकिन अभी कंफर्म करना पड़ेगा तो ऑप्शन उठा के देखते हैं। एट का स्क्वायर कितना हो जाता है? सिक्सटी फोर। सिक्सटी फोर में फाइव ऐड करूंगा तो सिक्सटी नाइन नहीं, पहला ऑप्शन तो नहीं है। दूसरा देखता हूँ, दूसरा है सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स प्लस फोर, तो मेरे पास आ जाएगा फोर्टी, बिल्कुल सही। तो मेरा राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी क्या होगा? राइट आंसर होगा। क्या लॉजिक था इसके पीछे? इन्होंने क्या किया था, इन्होंने हमारे पास जो नंबर दे रखा था उसका किया इन्होंने स्क्वायर, ठीक है, फोर का किया स्क्वायर और उसमें नेक्स्ट वैल्यू को कर दिया ऐड और अगली नेक्स्ट वैल्यू निकाल दी। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सिक्स का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स, उसमें फोर ऐड करते ही आपके पास आ जाएगा सिक्सटी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही प्यारा है, साइंस बैकग्राउंड से है, ठीक है। अब जो बच्चा साइंस का होगा इसको आराम से उड़ा के ले जाएगा, क्यों? क्योंकि इसमें कुछ नहीं, एसआई यूनिट पूछे हुए हैं, ठीक है। एसआई यूनिट पूछे हुए हैं किसके, जैसे एनर्जी का रिलेशन, एनर्जी के यूनिट दे रखे हैं जूल से, आपसे पूछे हुए हैं पावर के। तो अब अगर आपको पता होगा कि पावर के क्या यूनिट होते हैं तो आप इसको आराम से कर लोगे, ठीक है। तो पावर के यूनिट होते हैं वॉट, तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है? क्या किया इन्होंने, यहाँ पे कोई भी लॉजिक नहीं था, ये साइंस बेस्ड क्वेश्चन था। इसमें जो एनर्जी का रिलेशन एसआई यूनिट दे रखा था जूल, आपसे पूछा था पावर का, तो पावर का होता है वॉट. क्लियर है? चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आरआरबी में आया हुआ है। हमें बोला है कि मैरी कॉम का रिलेशन है बॉक्सिंग के साथ, ठीक है। हमें पता है मैरी कॉम क्या करती है, बॉक्सिंग करती है, ठीक है। वैसे ही पीटी उषा का क्या रिलेशन है, पीटी उषा किससे रिलेटेड है? तो जिस बच्चे को पता है कि मैरी कॉम का प्रोफेशन क्या है, बॉक्सिंग है, उसी बच्चे को पता होगा पीटी उषा का प्रोफेशन क्या है। पीटी उषा का प्रोफेशन है रनिंग। तो जी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका आ जाएगा राइट आंसर, रनिंग इसका राइट आंसर है, ठीक है। पीटी उषा किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, वो रिलेटेड है रनिंग से। चलिए जी, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अब यहाँ पे मेरे को दे रखा है कि मेडिसिन किसके लिए यूज़ होती है, डिसीज़ के लिए, ठीक है। मेडिसिन का रिलेशन किसके साथ दे रखा है, डिसीज़ के लिए, ठीक है। और आपसे पूछा है फूड का क्या रिलेशन, ठीक है। अब अगर कोई बंदा बीमार है तभी वो मेडिसिन का यूज़ करता है, ठीक है। अब फूड कब यूज़ करते हैं हम, जब हमें क्या लगी हो भूख, हम किस में हो, हंगर में हो, भूखे हो, ठीक है। अगर आप भूखे होंगे तभी आप क्या यूज़ करोगे, फूड यूज़ करोगे, क्लियर है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपने इसको कर लिया होगा। और जो बच्चा इस वीडियो को देख रहा है उस वीडियो को ज़रूर लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। मुझे अपना स्कोर बताइएगा कि आपका स्कोर कितना रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे पास बोला है, यहाँ पे मेरे पास दे रखा है ओवन का रिलेशन बेक से, ठीक है। हम क्या करते हैं, ओवन में चीज़ें बेक करते हैं, ठीक है। पता ही होगा ओवन में हम चीज़ें क्या करते हैं, बेक करते हैं, ठीक है। वैसे ही रेफ्रिजरेटर में हम क्या करते हैं, रेफ्रिजरेटर में हीट होती है क्या? बिल्कुल नहीं। माइक्रोवेव ये तो हो ही नहीं सकता, कुकिंग भी नहीं होती, तो ऑप्शन बचा बी। तो माइक रेफ्रिजरेटर में चीज़ क्या होती है, चिल होती है, ठीक है। ठंडी रखने के लिए हम रेफ्रिजरेटर का यूज़ करते हैं, ठीक है। चलिए जी, तो ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने एक छोटी सी क्विज लगाई आपके एनालॉजी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के ऊपर। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा और मेरी पुरानी वीडियो ज़रूर देखिएगा। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ क्विज़ में ही क्वेश्चन मिलते हैं, वहाँ पे भी मैं बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ। तो जो बच्चे ये कंसेप्ट जानते हैं वो क्या करें, वो वहाँ पे जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं, वो उन चीज़ों को अटेम्प्ट करके देखें कि उनका स्कोर कितना आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है। तो आज की वीडियो करते हैं यहीं पे ख़त्म और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.